जय सत्यम सिद्धाय नमः भक्तों।
जय सत्यम सिद्धानंद गुरु जी।
भक्तों जो है Rehi Kriya Yog के विषय में बताता हूँ, जो वर्ल्ड का सबसे प्राचीन योग है, खासकर भारतीय, और इसकी जो दोनों धाराएं वो भी मैं बताऊंगा। और ये है कि इसका जो है हम ऑनलाइन क्लास ला रहे हैं जो कि हमारे भक्त सिखाएंगे, और जो विशिष्ट होगा बहुत ही उच्चतर स्थिति को उसे मैं बताता चलूँगा। बाकी हमारी videos आपने देख चुके हैं और देखते रहें उसे। तो इससे संबंधित क्या है, वर्ल्ड में जितनी भी ध्यान की विधियां हैं वो वन ट्रैक है। वन ट्रैक मीन्स सामने वाले से फोकस करती हैं। भगवान की मूर्ति, भगवान से प्रेयर, त्राटक विद्या, किसी अदर्स को यूज करते हैं। अदर्स जो है उनकी शक्ति का स्रोत होता है, ना कि हमारी अपनी शक्ति का स्रोत है, हम खुद। और Rehi Kriya Yog सिखाता है अपनी शक्ति के स्रोत को कैसे पैदा करें अपने अंदर, और जो सातों चक्र है, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, नाभि, हृदय, कंठाज्ञा चक्र, इसकी जो एनर्जी है इसको डेवलप करते हुए, जैसे मूलाधार है वो आपके ब्रह्मचर्य की बेनिफिट देगा, गृहस्थी का बेनिफिट देगा, एक्स्ट्रा जो वैसे सेक्सुअल रिलेशंस हैं या आपके अंदर जो किसी भी प्रकार की जो भूख है या जो इरिटेशन वगैरह, इस सबको नष्ट करता है। स्वाधिष्ठान आपको बताता है कि मैं कौन हूँ, कच्चेपन में बताएगा, लेकिन अभी प्रारंभ में कि मैं कौन हूँ, मैं अपने को जानने के साधन क्या है मेरे, मैं अपने को उपयोग कैसे करूँ, अपनी एनर्जी को डेवलप कैसे करूँ। नाभि जो है वो सृष्टि को बताता है, बॉडी की सृष्टि कैसे हुई, इसका संबंध अन्य रिलेशनों से किस प्रकार से है, जितने भी रिलेशंस हैं उनसे संबंध किस प्रकार, क्यों, कैसे है, ये बताता। फिर उसके कंट्रोल सिखाता। आपका हृदय चक्र आता है, जितनी भी फीलिंग है वर्ल्ड में रिलेशनों को लेकर, प्रेम की हो, काम, क्रोध, लोभ, मद, ईर्ष्या, द्वेष, जितनी भी फीलिंग्स हैं उनके अंत में पीस कैसे प्राप्त हो, ये विषय को बताता है ये सारा। और इसमें इष्ट के दर्शन, अपने आत्मिक दर्शन, ये विषय यहाँ बढ़ता जाता है, इंट्यूशन डेवलप होती है। इसके बाद आता है कंठ। कंठ का मतलब है कि जो भी आप बोल रहे हो वो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। जितनी भी आप दुनिया में बुक्सें देखते हैं उसका आधार क्या है, उनके शब्दों का अर्थ क्या है और नए अर्थ क्या है। बहुत से ऐसे साधक हुए जो विशेष पढ़े लिखे हैं, लेकिन उन्होंने इतने अच्छे अच्छे दोहे लिखे, इतने अच्छे अच्छे एक्सप्लेनेशन करा, वो कैसे करा? कंठ की शक्ति से। पहले नीचे के सारे चक्र जागृत करके यहाँ गए। पंच तत्व, और पंच तत्वों से परे कैसे जाएं? पंच तत्व से ही बॉडी बनी हुई है, इसमें जितनी भी प्रकार की बीमारियां हैं, एक्स वाई जेड, किसी का नाम लेने की आवश्यकता नहीं है, वो बीमारियां जो आपके अंदर हैं वो धीरे धीरे किस प्रकार खत्म होंगी, कंट्रोल होके, और किस प्रकार जो है फिर बाद में आप देखोगे नेचुरल। क्योंकि होता क्या, हमारी बॉडी रे में इस तरीके का विज्ञान काम करता, रे और ही, रे और ही का क्या है कि रे है सूर्य शक्ति और ही जो है वो चंद्र शक्ति, मतलब इंगला नाड़ी, पिंगला नाड़ी और सुषुम्ना नाड़ी, इन दोनों के संघर्ष से खुलती है सुषुम्ना नाड़ी। सुषुम्ना नाड़ी खुलने के उस पर तरंगित होता है आपका बॉडी, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे। तो जो आपके अंदर आते हैं, आपके जो लीवर्स है, आपकी किडनी है, या और भी जो लंग्स है, गले का है, किसी भी एक्स वाई जेड कोई भी रोग हो या कोई भी जो है आपकी इंद्रिय हो, उस सब में जब वो कंपन गुजरता एनर्जेटिक होकर, तो power, force, strength, stamina, energy जो कि पफसी का मेथड है वो इसमें भी है, वो आपको प्राप्त होता है। और इस सब का मैं जितना भी है, ये जो आप धर्म ग्रंथ है हमारा सत्यासीवीं धर्म ग्रंथ, इसमें पूरा विधिवत वर्णित है। ये हमारे ये शिष्य जो हैं ये आपको गाइड करेंगे, जो आपके क्वेश्चंस होंगे, जो आपके अनुभव होंगे, और जो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा इसके अंदर। ये इतना आसान नहीं है कह दिया गया ऐसे बैठ जाओ ध्यान करो और ये सब चीज़ लेके। तो आप क्या है कि अपने परिजन के साथ कैसे ध्यान करें, इसका ध्यान का विषय क्या है, Benefits क्या है कि हम अपने प्रियजन में या अपने जो है ऐसा जैसा बॉस है या कोई ऐसा व्यक्ति है जिससे आपका वैचारिक विरोध है, वो सब कैसे कंट्रोल हो, उसके प्रति दुर्भावना का व्यवहार खत्म हो, हमारे अंदर से भी उसके अंदर से भी, तो हम पॉजिटिव कैसे हों। सबसे पॉजिटिविटी डेवलप करने की विद्या है जितनी भी है, तो हम कैसे अपने अंदर डेवलप करें। और जो मेरा बच्चा है वो एजुकेशन में अगर नहीं पढ़ पाता तो उसको एजुकेशन कैसे डेवलप हो। कोई भी महिला है, भक्त है, वो प्रेग्नेंट है, तो वो अपने अंदर जो उसका बच्चा होने जा रहा है उस नौ महीने में किस प्रकार से Rehi Kriya Yog करने के उपरांत वो उसके अंदर नौ के नौ चक्रों को जागृत कर देगी। ये बाहर निकल के बोलेगा एम सत्यासमी, कहने का अर्थ ये है। तो आप जो है और जो भी बीमारी है और कहीं भी आप जा रहे हैं तो कैसे उपयोग करें, और किसी में भी उपयोग करने का तरीका नहीं है। जितनी भी ध्यान की विधियां हैं वो अधूरेपन को लिए हुए हर प्रकार की स्टडी करने के उपरांत ही ये चीज़ जो है प्राचीन काल की मैंने डेवलप करके अति अनादि काल में थी, बीच में लुप्त प्राय होगी। आप क्या हो गए कि शास्त्रों में कहाँ लिखी हुई है, शास्त्रों में हर चीज़ नहीं लिखी जाती, हर चीज़ गुरु परंपरा के माध्यम से प्राप्त होती है। वो मैंने जागृत करी है और मैं उसको अब दे रहा हूँ तुम लोगों को। तो हमारे ये सब टीचर्स जो हैं उसको सिखाएंगे ऑनलाइन, और आप उन्हें सीखें, और जो मास्टर डिग्री इससे संबंधित होगी, क्वेश्चंस होंगे, उनका मैं आंसर दूंगा समय अनुसार। देखिए जैसे ये पुरुष बैठा हुआ है और ये स्त्री बैठी हुई है, तो आप जब एक दूसरे के सामने ध्यान करोगे, ये विधि मैं बता चुका हूं वैसे पूरी तरीके से, तो इसमें जो है जो पुरुष के बीज मंत्र हैं, आज तक पूरे शास्त्रों में स्त्री के बीज मंत्र नहीं दिए, पुरुष के बीज मंत्र दिए, लम वम रम यम हम। तो ये क्या है, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, नाभि, हृदय, कंठ और आज्ञा चक्र से होती हुई एनर्जी सत्यम सिद्धायन में बीज मंत्र जपते हुए आप जब अपने पार्टनर में आएंगे तो किस तरीके से उसके अंदर तो ये प्रवेश करेगा। तो ये जो स्त्री के बीज मंत्र हैं तो नीचे से मूलाधार, स्वाधिष्ठान, नाभि, हृदय, कंठ, तो मूलाधार में स्त्री के में है भम, और उसके जो है स्वाधिष्ठान में गम, और नाभि में उसके में सम, और ये चम जो है, चम बीज मंत्र जो है उसके हृदय में और कंठ में मम, ममता मैं खुद। और जब ये ऊपर से घूमेगा तो मम चम सम गम भम ऐसे करके उसकी एनर्जी उतरती हुई दोनों संयुक्त होंगी। संयुक्त होने पे एक दूसरे से कंबाइंड होते हुए आपकी एनर्जी विश्व एनर्जी बन जाएगी।
आपके अंदर डिवाइन लव पैदा होगा, सीधी सी बात है। और एक दूसरे को जानते हुए हम एक दूसरे के अधूरे पक्ष हैं, एक दूसरे के अधूरे पक्ष पूरे होंगे, पूरे होने पर ही हमें डिवाइन लव प्राप्त होगा, समझे। और जैसे आप देखोगे आप, आप गुरु में करते हो तो समझिए कि ये गुरु बैठे हैं, ये आप बैठे हो, या ये गुरु हैं, ये आप हैं। आप गुरु के पैरों से शुरू होगे कि गुरु के पैरों को ध्यान करते हुए सत्यम सिद्धाय जाप करते हुए अपने पैरों पे आओगे और अपने पैर, पेट, छाती, गला, चेहरा, माथा, सिर, और फिर ऐसी सत्यम सिद्धाय में जपते हुए इस तरीके से आओगे। सामने वाला जो भी है गुरु है, गुरु है, आपका पार्टनर है, या किसी भी प्रकार का कोई ऐसा शख्स है, बीमार है, कोई भी चीज़ है, चाहे दूर हो, कितने दूर हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। उसको ध्यान का विषय बना लेना, बैठ के ध्यान करना, लेट के ध्यान जब है जब आप बिल्कुल ही जो है आपके अंदर से कोई ताकत ही नहीं बची है, सो रहे जा रहे हो, तो ये लेते हुए आप लाएंगे सिर, सिर, माथा, चेहरा, गला, छाती, पेट, पैर, ये ऐसे करते हुए फिर वापस इसमें ऐसे कंटिन्यू करते रहोगे। तो आपने सुबह के टाइम एक चुन लिया, सुबह के टाइम तो इसे कार्य करोगे। कितनी बार करना है ये तुम्हारी क्षमता के ऊपर बात है कि तुम कितनी देर कर सकते हो, इस पर डिपेंड करता। शाम को उल्टा करोगे, सामने वाला मान लो जैसे गुरु हैं तो आप गुरु के पैर का ध्यान करोगे और गुरु के अंदर ऐसे चलोगे, गुरु का पैर, पेट, छाती, गला, चेहरा, माथा, सिर, और फिर सत्योम सिद्धाय नमः जपते हुए गुरु के सिर, माथा, चेहरा, गला, छाती, पेट, पैर, और फिर कंटिन्यू इस तरीके से आप चलते चले जाओगे। अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कितनी देर करते हो। तो इससे आपका गुरु से तालमेल होगा, गुरु की जो शक्तियां हैं वो आपके अंदर प्रवेश करेंगी, आपको बहुत जल्दी ही आपके ध्यान में उन्नति प्राप्त होगी। और उन्नति तो है ही, चाहते हैं हम उन्नति है, और उन्नति सर्वभौमिक, सार्वभौमिक सुनाई दिखाई देगी, सार्वभौमिक आपको प्राप्त होगी, जो भौतिक से लेकर आध्यात्मिक विकास के रूप में आपको दिखाई देगी। अंत में आपको आत्म साक्षात्कार प्राप्त होगा। और इसी प्रकार जैसे मैंने विधि बताई है, आप चाहे बैचलर हो अपने अंदर कर सकते हो, अपने परिजनों के अंदर कर सकते हो, जिसकी पत्नी या पति नहीं है वो अपने पति को स्मरण करके आगामी जन्म के लिए, वर्तमान जन्म में भी आनंद का कारक रहेगी, आगामी जन्म में भी उसे उत्तम प्राप्त होगा। तो ये सब कुछ लेकर आप कर सकते हो। और हमारे इस विषय को ऑनलाइन आप जुड़ें और सीखें, ये सब ये सिखाएंगे। और आगे आने वाले समय पे ये ग्रंथ आपको प्रकाशित होकर प्राप्त होगा। समय से जुड़े रहें, आशीर्वाद करते हैं। जय सत्यम सिद्धाय नमः।
जय सत्यम सिद्धाय नमः।
जय सत्यम सिद्धाय नमः।
जैसा कि आप सभी को पता है कि Rehi Kriya Yog का जो ध्यान विधि है उसकी ऑनलाइन क्लास चल रही है, तो इसी को लेकर हमने कोर्स की डिटेल्स जो थी वो पिछली बार भी दी थी। तो जब कोर्स है उसमें और एडिशन हुए हैं, मतलब कि जो पहला था उसमें और भी जो स्टडीज़ हैं वो ऐड हो गई हैं। तो मैं आपको जो है सारा बताऊंगा कि अब जो हमारा कोर्स है उसमें क्या चीज़ थी और क्या एडिशन हुआ, तो मैं आपको पूरा डिस्क्राइब करूंगा। सबसे पहले आता है हमारा अन्नमय शरीर, फिर हम आते हैं अंदर, फिर हम जाएंगे अपना प्राणमय शरीर, फिर और अंदर आते हैं, फिर आता है हमारा मनोमय शरीर, फिर आता है विज्ञानमय शरीर और फिर आता है हमारा अंत में आनंदमय शरीर। तो इसी को लेकर हमने अपना कोर्स जो है वो पूरा पांच पार्ट में डिवाइड करा है। तो मैं आपको थोड़ा थोड़ा डिटेल्स दूंगा, बाकी अगर आपको पूरे कोर्स की जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम डाल देंगे सारी कोर्स की डिटेल पीडीएफ फॉर्मेट में, आप चाहे तो उसको डाउनलोड करके लिख सकते हैं। सबसे पहले मैं आता हूँ अन्नमय शरीर। अन्नमय शरीर जैसा बता चुका, जो हमारा शरीर जो है, जो भारी शरीर हमको दिखाई देता है, पहले हमको इसकी शुद्धिकरण करना होता है, तभी हम अपना दूसरे शरीर में जा पाएंगे।
तो इसमें आपको क्या क्या सीखने को मिलेगा सबसे पहले और क्या क्या आपको Benefits होंगे। सबसे पहले आते हैं हमारा होगा शारीरिक स्तर पर शुद्धिकरण, मतलब कि जो आपकी बॉडी है, जो बाहर आपकी स्किन है, जो भी आपकी स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है किसी भी तरह की, उसका जो, जो आपकी बाहरी शरीर है उसका जो है शुद्धिकरण होगा। और जैसे कि देखा जाता है कि हम मान लीजिए हम ध्यान में बैठते हैं तो हमारा जो आसन है वो सिद्ध नहीं होता, हम ऐसे कभी कमर टेढ़ी हो गई, कमर कोई, मतलब कुल मिलाकर जो हमारी आसन की स्थिरता है, जो आसन सिद्धि है वो इसमें होगी। तीसरा आता है सही मंत्र का उच्चारण ज्ञान, मतलब कि जो मंत्र है, जो महामंत्र है, सत्य ओम सिद्धाय नमः। देखा गया है कि कोई नम-, नमः को नमा बोल देता है, सिद्धाय को सिद्धाय, मतलब इसी तरीके से गलत प्रोनाउंसिएशन है, उसी को लेकर जो इसमें आपका ज्ञान है सत्य ओम सिद्धाय नमः, उस मंत्र का बिल्कुल सही उच्चारण आपको बताया जाएगा। और आपका शरीर है, ये देखा जाता है कि मतलब कि नींद बहुत आती है, आलस रहता है, मान लीजिए सुबह उठे हैं ध्यान करने बैठे हैं तो उबासी आ रही है, तो उस चीज़ों को लेकर आपको बेनिफिट मिलेगा कि आपका शरीर है वो आलस रहित होगा और आपको जो उबासी आना बंद होगा। और होता अगिन ज्योति, जो अगिन ज्योति होती है जब ध्यान करते हैं तो दिखाई देती है, तो उसके दर्शन होंगे। और जो इसके कोर्स की फ़ीस है वो है टू हंड्रेड रुपीज़। कोर्स का जो लैंग्वेज है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों होंगी। और जो इसकी ड्यूरेशन है, ये हमारा पूरा, पूरा कोर्स है, ये हमारा एक महीने का होगा। टाइमिंग जो है इसकी सुबह छः से साढ़े छः रहेगी। और जो दिन है क्लास के वो हमारे होंगे बुधवार, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे और संडे। मंडे और ट्यूसडे आपका ऑफ रहेगा। और जैसे कि जब ध्यान करते हैं तो जैसे नए नए लोग जुड़ते हैं तो बहुत डाउट्स भी होते हैं, तो इसी को लेके एक स्पेशल डाउट क्लास रखेंगे हम, जो कि हमारी जो भी जो अभी तक चलती आई है और सारे जो हमारे मास्टर्स हैं वही लेंगे। और जो, जो हमारी डाउट का क्लास है ये हमारा रविवार को हुआ करेगी। रविवार को सुबह छः साढ़े छः बजे तक हमारी जो आधे घंटे की है वो डाउट क्लास हुआ करेगी। फिर आते हैं हम दूसरा जो इसका स्टेज है वो है प्राण में शरीर, मतलब वो आपका शरीर जो प्राण से बना हुआ है उसका शुद्धिकरण। सबसे पहले आपको क्या होगा, जो आपका शरीर जो प्राण से बना हुआ है उसके दर्शन होंगे आपको, और जो पंचतत्व जो ऑरा मंडल होता है उसके दर्शन होंगे आपको, उसकी सिद्धि होगी। जो कॉस्मिक एनर्जी से कनेक्शन है और सभी प्रकार के जो रोग है हमारे, जैसा कि हम पहले ही बताते आ चुके हैं कि आप जब रेही क्रिया करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार के रोग है वो धीरे धीरे खत्म होकर बिल्कुल एंड में उनकी मुक्ति मिल जाती है। तो इसी स्टेज में आकर जो कॉस्मिक एनर्जी है उससे कनेक्शन होता है और सभी प्रकार के जो आपके रोग हैं उनसे आपको मुक्ति मिलती है। फिर जो हमारी प्राण ऊर्जा होती है वो स्वयं ही, जैसे हम रेही का सिद्धांत भी है कि ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, तो जब ये आपका, आप बिल्कुल इसमें रेही में घुट जाते हो तो जो आपकी प्राण ऊर्जा है वो स्वयं ही, स्वयं ही संपूर्ण तरीके से ऊपर नीचे गति चलेगी और आपको इस पर नियंत्रण करना भी आएगा। और प्राणायाम की सिद्धि, जब आप ध्यान करते हैं तो साँसें चलती हैं, सीधी सी बात है, और जब प्राणायाम की सिद्धि हो जाएगी। और साथ के साथ जो पहले स्टेज में हम कहीं ना कहीं एक जो आसन की स्थिरता नहीं थी उसमें करते करते आपको यहाँ तक आते हुए बिल्कुल आसन सिद्धि हो जाएगी। आप जो शरीर का जो हिलना होता है हमारा, जो मान लीजिए हम ध्यान में बैठे हैं शरीर हिल सा रहा है, किसी किसी का कमर झुक जाती है इस तरीके से, तो यहाँ, यहाँ तक आते आते आपको बिल्कुल जो है शरीर का जो है जो बैठने का जो होता है आसन जो है, जिसे हम आसन बोलते हैं, तो यहाँ पे आपको जो है आसन की सिद्धि हो जाएगी बिल्कुल।
तो जो इस कोर्स की फ़ीस है वो वन थाउजेंड है और ये जो कोर्स का ड्यूरेशन है वो टू मंथ है। वन थाउजेंड जो है वो टू मंथ की फ़ीस है टोटल। जो कोर्स की लैंग्वेज है वो हिंदी और इंग्लिश है और जो क्लास का टाइम है वो सुबह छः से साढ़े छः बजे तक हुआ करेगा। और जो क्लास के दिन है, मतलब किस किस दिन क्लास होगी, वो हमारी वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे और संडे। और अगर आपको कोई डाउट्स है तो हर संडे को एक स्पेशल डाउट क्लास हमारी हुआ करेगी। और बाकी आपको कोई डिटेल्स चाहिए तो जैसा कि मैं कह चुका हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ पर जा सकते हैं और आपको हर तरह की जो डिटेल्स है, कैसे रजिस्ट्रेशन होना है, कैसे फीस पे कर सकते हैं और क्या क्या चीज़ें हैं, वो सब आपको उस पीडीएफ में मिल जाएगी। फिर आते हैं जो इसकी स्टेज थ्री है, मनोमय शरीर, मतलब जो हमारा शरीर जो मन से बना हुआ है वो वाला शरीर। इसमें आप क्या क्या सीखेंगे? सबसे पहले है इसका मानसिक शक्ति, जो आपकी कंसंट्रेशन पावर है वो बहुत स्ट्रांग होगी यहाँ पे। इवन आपको जो सम्मोहन होता है, मैस्मेरिज्म होता है और मायावी शक्ति है, उसकी आपको ज्ञान होगा और उसकी प्राप्ति होगी। और जो शरीर होगा वो चंचलता होती है वो समाप्त हो जाएगी। देह का भान, मतलब कि शरीर में जो एक पेन सा रहता है, आप बहुत देर बैठ नहीं पाते, वो सब चीज़ खत्म हो जाएंगी। और जो आती जाती सांस है, मतलब जो हम सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं, उस पर आपका प्राकृतिक रूप से ध्यान लगेगा। क्योंकि आपने देखी होंगी बहुत सी ध्यान विधि, उसमें ये सिखाते हैं कि आप ध्यान, सांसों पर ध्यान लगाइए तो आपका ध्यान जाएगा। रही क्रिया में सब कुछ है। तो आप जब रही क्रिया करेंगे तो इस स्टेज में आकर जो आपकी सांस है उस पर खुद खुद मतलब कि प्राकृतिक रूप से आपका जो सांसों पर है वो ध्यान लगना शुरू होगा। और जैसे कि बंद लगते हैं, मूल बंद, उड़ियान बंद, जालंधर बंद, वो सब लगना शुरू होगा। और केवल कुंभक लगना प्राकृतिक रूप से, मतलब कुंभक भी लगते हैं। कुंभक जो है आपको नेचुरली लगेगा, कोई लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जैसा कि आप जानते हैं कि मन जो है तीन स्तर से बना हुआ है। पहला स्तर है उसका मूलाधार स्वाधिष्ठान से बना है मन का निचला स्तर। यहाँ पर क्या होगा, आपको ये पृथ्वी व जल में रहने वाले अनेकों प्रकार के मनुष्य, जीव जंतुओं से हमारा क्या संबंध है और अग्नि ज्योति के दर्शन होते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था जो फर्स्ट स्टेज है उसमें होते हैं, लेकिन उसमें जो अग्नि ज्योति है वो बहुत क्लियर दिखाई नहीं देती। जब आप इस स्टेज पर आएंगे तो अग्नि ज्योति आपको बहुत ही क्लियर दिखाई देगी। तो जैसा कि हमारा जो मन का जो निचला स्तर होता है वो मूलाधार और स्वाधिष्ठान से बना होता है। तो जैसे जैसे आप रही क्रिया योग करते हैं, जो एनर्जी है वो नीचे से ऊपर की तरफ फ्लो होती है, तो एनर्जी उठना शुरू होती है। जब आपका जो निचला स्तर है उसका शुद्धिकरण होता है तब आपको होते हैं अग्नि ज्योति के दर्शन। फिर हम ऊपर आते हैं, जैसे नाभि, हृदय और कंठ, जो मन का मध्यम स्तर है। जब एनर्जी और ऊपर आएगी तो उस टाइम आपका जो मन है, जो मन शुद्ध होता है और आपका चित्त बनना शुरू होता है, जिसमें देवी देवता, पेड़ पौधे और सब चीज़ों के दर्शन होते हैं। जैसे कि आपको पता है कि बहत्तर हज़ार मनोबल नाड़ी के दर्शन भी होते हैं, इसमें परकाया प्रवेश होता है, परिचित ज्ञान होता है और हृदय कंठ में शांभवी मुद्रा की प्राप्ति होती है। शांभवी मुद्रा क्या होती है, आपने देखा हो कि वो इस तरह यहाँ पर कुछ बिंदु बना के ध्यान से करते हैं। लेकिन जब रही क्रिया में मैं कह चुका आपको सब चीज़ में नेचुरली होती है, आपको जो है ज़रूरी नहीं कि किसी मुद्रा में जाने की जरूरत पड़ती है। जब आपकी एनर्जी ऊपर उठना शुरू होती है तो आपकी आंखें जो हैं वो इस तरीके से आपको सब यहाँ पर दिखाई देगा। फिर होता है जो मन का उच्चतम स्तर होता है, वो हमारा बना होता है आज्ञा चक्र से। यहाँ पर क्या होता है, जो मन की जो पूर्ण जागृति होती है वो होती है, शुद्ध अवस्था होती है और चित्त आपका बिल्कुल एकाग्र होता है। इसमें दर्शन होते हैं, नीलवर्णीय जो ज्योति होती है आपको वो दिखाई देती है।
और आज्ञा चक्र में भ्रुकुटी त्राकट, त्राटक हो गया, योनि मुद्रा हो गई, आपका जीभ में जो तालू में लग जाता है, जिसे हम वो भी कहते हैं आपका खेचरी मुद्रा वो होती है, और इन सब की यहाँ पर आपको सिद्धि होती है। ये जो कोर्स है इसकी फ़ीस है फाइव थाउजेंड रुपीज़। कोर्स की जो ड्यूरेशन है वो तीन महीने है। इन तीन महीनों की फ़ीस है टोटल फाइव थाउजेंड रुपीज़। जो इसकी लैंग्वेज है कोर्स की वो हमारी हिंदी और इंग्लिश रहेगी। क्लास का टाइम वही है आपका सुबह छः से साढ़े छः बजे तक, और क्लास के जो दिन है वो ये हमारे same Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और संडे। और अगर आपको कोई डाउट है तो वो संडे को लिया जाएगा। संडे को मतलब जो सुबह से छः से साढ़े छः क्लास होती है उसी क्लास में आपके जो डाउट है वो सारे कवर होंगे। इसमें आप क्या सीखेंगे, आपको क्या लाभ होगा। पहला होगा आपका जो ऊर्जा है वो आपके पूरे शरीर में प्रवाह होगा, और इससे क्या होगा, जितने भी आपके चक्र हैं उनका सबका शोधन होगा। दूसरा आता है हमारा जो सूर्य चंद्र शक्ति है, जो सूर्य शक्ति है और चंद्र शक्ति है उस पर आपका अधिकार होगा और आप उसको उपयोग करना जानेंगे। तीसरा आता है आपका कि जो आपके दर्शन है, जो भिन्न भिन्न प्रकार के दर्शन है वो आपको होंगे, और जो भी आपकी ऊर्जा है वो प्रकार प्राकृतिक रूप से शरीर में विस्तार होगा और आपको अनेक प्रकार के दर्शन होंगे। पांचवा आता है जो संयम विधि होती है, आपको उसकी प्राप्ति होगी, जैसे कि जिसमें जो है सूर्य, चंद्र, नक्षत्र, विज्ञान, पंचतत्वों के दर्शन होते हैं, उनकी सिद्धि भी होती है। इसकी मैं आपको जानकारी बता दूं कि इस कोर्स की फ़ीस जो है सेवन थाउजेंड रुपीज़ है, और जो इसकी ड्यूरेशन है वो है आपकी थ्री मंथ्स, मतलब कि आपको जो सेवन थाउजेंड फीस है वो इन थ्री मंथ्स की है। कोर्स की लैंग्वेज हमारी वही है, इंग्लिश है, हिंदी, और जो क्लास का टाइम है वो सुबह छः से साढ़े छः बजे तक, और जो क्लास के दिन है वही हमारे वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, और हर संडे को एक आपकी डाउट क्लास हुआ करेगी। फिर हम आते हैं जो इसकी फिफ्थ स्टेज है Rehi Kriya Yog कोर्स की, वो की है आनंद में शरीर की शुद्धि। इसमें क्या होता है, जो आप सब कुछ देख रहे हैं, जो भी आप देख रहे हैं वो आपके समस्त आनंद का कारण होती है। मतलब कि आप जो है इसमें जो है हर तरह के रोग दोष नष्ट हो जाते हैं, आप किसी भी क्रिया और प्रतिक्रिया से परे हो जाते हैं। मतलब जो भी आप देख रहे हैं आप उसमें इरिटेशन नहीं पाएंगे, जो भी आप देख रहे हैं वो आपके आनंद का कारक होगी। इस कोर्स की फीस जो है टेन थाउजेंड रुपीज़ है, और जो इसका ड्यूरेशन है वो हमारा थ्री मंथ्स, मतलब कि टेन थाउजेंड फीस आपको पे करनी है तीन महीने के लिए। कोर्स की लैंग्वेज वही है, इंग्लिश और हिंदी। टाइम सुबह सिक्स से सिक्स थर्टी ए एम, और जो क्लास के दिन है वो है हमारे बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। और अगर आपको कोई डाउट है तो वो हर संडे को आपका जो सुबह क्लास होती है सिक्स टू सिक्स थर्टी, आपका जो डाउट है वो उसमें लिया जाएगा। अब सवाल आता है कि भाई मान लीजिए बहुत से साधक हैं जो और तरह की साधना कर रहे होते हैं और उनके जो है बहुत अच्छे अच्छे दर्शन भी होते हैं, तो वो किसी को लगता है कि भाई मैं तो इस स्टेज में हूँ तो क्या मैं इस स्टेज से ज्वाइन कर सकता हूँ? जवाब है नहीं। आपको अगर रही क्रिया का कोर्स करना है तो आपको बिल्कुल शुरुआत से, बेसिक से ही शुरुआत करनी पड़ेगी, फिर आपको एंड तक जाना पड़ेगा। और अगर मैं टोटल देखूँ तो टोटल हमारे जो कोर्स की ड्यूरेशन है वो हमारी एक साल है, अगर हम फाइव स्टेज को मिलाते हैं। तो बहुत से के मन में सवाल आ रहा होगा कि भाई अब तो मुझे इस तरह से जब ये कोर्स है तो मेरे को तो एक साल में सिद्धि हो जानी चाहिए। देखिए बिल्कुल ऐसा नहीं है।
अगर आप देखिए, अगर मैं एक एग्जांपल लेता हूँ जिम का, अगर आप मान लीजिए जिम जाते हैं तो जिम में आपको वो कोच जो है सिखाता है। पहले मान लीजिए एक महीने में आपको बेसिक ट्रेनिंग देगा, फिर और आगे लेके जाएगा, फिर आपको बताएगा कि भाई नेशनल लेवल की कैसे तैयारी होती है, फिर आपको बताएगा कि स्टेट लेवल की कैसे तैयारी होती है, वो सब तरह का वो ज्ञान देगा। फिर आपको ये भी बता देगा कि भाई जो मिस्टर ओलंपिया, जो भी बड़े बड़े वो होते हैं कंपटीशन, उसकी कैसे तैयारी होती है। लेकिन आप एक साल में आर्नोल्ड तो बन नहीं जाएंगे, उसके लिए आपको चाहिए अपनी कड़ी मेहनत। जैसे कि अगर मैं साधना के पक्ष में देखूँ तो बहुत बड़ा एग्जाम्पल है स्वामी विवेकानंद हो गए, श्यामाचरण लाहिड़ी हो गए। श्यामाचरण लाहिड़ी जो थे वो जो है रोज़ आठ घंटे आठ साल तक उन्होंने साधना करी थी, तब वो सिद्ध हो पाए थे। इसी को लेकर एग्जाम्पल है स्वामी विवेकानंद जी का, वो चौबीस घंटे त्राटक करते थे फिर भी साधना में जा पा रहे थे। ये चीज़ है कि आपको जो है साधना जो है बहुत घोर करनी पड़ेगी, तभी आप जाकर सिद्ध हो पाएंगे। ये ना समझे कि हमारे पास आ गए और आपने जो है अपनी फीस पे कर दी, जो भी चीज़ है, और आप एक साल में सिद्ध हो जाएंगे, ये बिल्कुल नहीं होने वाला। आपको जो अपनी साधना है, अपना अभ्यास है, वो करना पड़ेगा। हमारा काम है केवल हम आपको जो बारीकियां हैं वो बताएं और हम आपको जो है एक जो है लेवल पर आकर खड़ा कर देंगे, बाकी उसके बाद आपको अपनी खुद साधना करनी है। और एक बात का अवश्य ध्यान रखें कि अगर आपको फ़ायदे चाहिए संपूर्ण, चाहे वो भौतिक हो चाहे वो आध्यात्मिक हो, Rehi Kriya Yog से, तो आपको केवल और केवल Rehi Kriya Yog की ध्यान विधि करनी है। ये नहीं कि आप Rehi क्रिया भी कर रहे हैं, ये वाली विधि भी कर रहे हैं, ये वाली विधि भी कर रहे हैं। अब जैसा कि मैं आपको बता भी चुका हूँ कि Rehi Kriya Yog में सब कवर है, चाहे वो आपकी कोई सी विधि, चाहे शांभवी मुद्रा हो, चाहे भ्रकुटी त्राटक हो, चाहे वो आपका खेचरी मुद्रा हो, एक्स वाई जेड हर चीज़ जो है आपकी Rehi Kriya Yog में कवर है। तो आपको लाभ तभी होगा जब आप केवल और केवल Rehi Kriya Yog करेंगे।
तो जैसा कि अभी गुरु भाई ने बताया है, बिल्कुल सही कहा है कि हाँ, हम आपको एक लेवल पर लाकर खड़ा कर सकते हैं, उससे ऊपर उठना आपको ही है। जैसे कि तैराक होता है, उससे भी तैराकी सिर्फ एक बार सिखाई जाती है, उसके बाद वो पूरी ज़िंदगी खुद ही तैरता है। तो, अ, ऐसे, ऐसे ही Rehi Kriya Yog में हम आपको एक साल तक खूब अच्छे से आपको बारीकियां बताएंगे, हम एक एक डिटेल्स बताएंगे आपको। उसके बाद आपको खुद ही ध्यान करना है। जब आप खुद ध्यान करेंगे तभी आप सिद्धि पा सकते हैं। और आप इसमें ये एक्सपेक्टेशन ना रखें कि आप सिद्धि एक साल दो साल में पा लेंगे। जितना ज़्यादा टाइम ले सकते हैं उतना भी टाइम लग सकता है आपको और जल्दी भी हो सकता है। लेकिन, अ, देखिए, मिनिमम आपको कम से कम आठ साल का तो माना ही जाता है कि आठ साल तो आपको करना ही पड़ेगा।
तो साधना के पक्ष को लेकर एक एग्जांपल मैं भी इसमें ऐड करना चाहता हूँ। जैसा कि हम स्कूल की बात कर रहे हैं तो स्कूल में भी बहुत सारे स्टैंडर्ड होते हैं, क्लासेस होती हैं, जो एक बच्चा एडमिशन लेता है तब से लेके वो एक बड़े लेवल तक पहुंचता है। तो उसी प्रकार से जैसे वो एडमिशन लेगा, मान लीजिए हम सपोज़ कीजिए यहाँ लेते हैं फर्स्ट स्टैंडर्ड, तो फर्स्ट टू फिफ्थ एक स्टेज हो गई, फिफ्थ टू टेंथ अलग हो गई एक, इलेवन और ट्वेल्थ एक अलग हो गई। उसके बाद वो ग्रेजुएशन में आता है, ग्रेजुएशन के बाद फिर वो पोस्ट ग्रेजुएशन भी करता है, और यदि वहाँ पे भी उसका आगे वो जाना चाहता है तो वो पीएचडी तक पहुँचता है। अब पीएचडी पे पहुँचने के बाद ये नहीं है कि वो सब कुछ हासिल कर लेगा, बस पीएचडी में पहुँचने के बाद उसका ये होता है कि एक अपना उसका पर्टिकुलर सब्जेक्ट होता है जिस पे उसकी अपनी रिसर्च होती है, अपनी सोच होती है, और वहाँ से भी वो आगे जा सकता है। और जाके वो क्या करता है, फिर वो एक साइंटिस्ट बनता है। साइंटिस्ट बनने के बाद क्या चीज़ वो उपलब्ध कर सकता है कि वो एक नया आविष्कार पैदा कर सकता है अपनी मर्ज़ी से, जो भी है, जिस, जिसकी भी सुविधा के लिए वो चाहता है। ऐसे ही साधना के पक्ष होते हैं। तो छोटे लेवल से चलते हैं, हम बड़े लेवल तक पहुंचते हैं, तो इसमें बहुत समय लगता है। अब आप खुद ही देखिए कि आपने नर्सरी में एडमिशन लिया तो आपने बारह साल, चौदह साल, ट्वेल्थ इंटरमीडिएट करने तक निकाले, फिर आप ग्रेजुएशन भी करते हैं, तीन साल उसमें जाते हैं, तो कितना लंबा समय पहुंचता है। उसके बाद कहीं आप एक जाके एक आपका स्टैंडर्ड बनता है, वैसे ही साधना के पक्ष में होता है। तो इन सारी चीज़ों को हमें समझना चाहिए, बहुत समय लगता है इसमें, कंसिस्टेंसी चाहिए और आपका मोटिव जो होता है वो बहुत शुद्ध होना चाहिए। शुद्ध मन से साधना करोगे तभी आप एक ऊंचे लेवल तक पहुंच पाओगे। तो अभी जो मैंने ये एजुकेशन वाला एग्जांपल लिया, इसी एग्जांपल में कुछ ऐड करना चाहता हूँ। जैसे कि एक बार मैं बैठा था, चर्चा हो रही थी गुरुजी के साथ, तो एक शिष्य ने पूछा था कि गुरुजी मैं, मैं साधना तो करता हूँ, लेकिन मुझे इतना रिजल्ट मिल नहीं पा रहा जितना कि मेरी इच्छा है उस चीज़ को लेकर। तो फिर गुरुजी ने उस बात पे समझाया कि भाई सपोज़ कीजिए आप नर्सरी से लेके इतना समय आप स्कूल में व्यतीत करते हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक, उसके बावजूद भी कई बच्चे वहाँ जाके पास होते हैं, कई फेल होते हैं, उसमें भी ग्रेड होते हैं कि कौन ए ग्रेड से पास हुआ है, किसके बी ग्रेड बने हैं, कौन सी में है। तो वो अब वो किस पे टाले बात, क्योंकि जिसका सी आया है ग्रेड, इसका मतलब उसने इतनी मेहनत नहीं करी, जिसका ए आया उसने बहुत हार्ड वर्क किया है। तो ये सारी चीज़ें भी डिपेंड होती है। उसके बावजूद भी ग्रेजुएशन में आते हैं वो, ग्रेजुएशन में भी कई बच्चे पास होते हैं, कई फेल होते हैं, कईयों की जॉब वहीं पे लग जाती है, कईयों की नहीं लग पाती। फिर वो पीजी भी करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद भी M B A, M take वगैरह होती है, तब भी बच्चे घर बैठे रहते हैं, जॉब नहीं होती। तो उसमें क्या किसी दूसरे के ऊपर हम दोष नहीं दे सकते कि हमारी अपनी मेहनत होती है वो ही हमें मंजिल तक पहुंचाती है। अब कितना हार्डवर्क आप कर सकते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, फिर वो चाहे साधना का पक्ष हो या कोई भौतिक क्षेत्र में आप काम कर रहे हो, कोई भी चीज़ हो, तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करती है कि आप, आपको एक मेथड बता दिया गया है और मेथड के साथ आप कैसे काम कर रहे हैं, पूरे हार्डवर्क और लगन के साथ कर रहे हैं, तो आपको रिजल्ट ज़रूर मिलेगा जैसा आप चाहते हैं। अन्यथा तो आप किसी पे भी दोष दे सकते हैं, उसमें तो बहुत आसान है दोषारोपण करना किसी को भी। तो ये सारी चीज़ें होती हैं जो हमें याद रखनी पड़ती हैं। तो इसी के साथ मैं समझता हूँ कि आप सभी लोग, हम गुरु भाइयों के बीच जो चर्चा का विषय रहा है इस टॉपिक को लेकर इस वीडियो के माध्यम से, तो उस सभी को आपने बखूबी समझा है और उसी पे आप फोकस करके समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय सत्यम सिद्धाय नमः।
जय सत्य ओम सिद्धाय नमः।
जय सत्यम सिद्धाय नमः।
Rehi Kriya Yog की जो ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं उसको लेकर क्वेश्चन आए थे टाइमिंग को लेकर। उसमें अभी जो बैच चल रहा था वो सुबह छः बजे से लेकर साढ़े छः बजे, यानी जो उसकी टाइमिंग थी six A M to six thirty A M की थी। तो कुछ लोगों को उसमें परेशानी हो रही थी, खासकर जो महिलाएं, कि हमें सुबह स्कूल खुलने वाले हैं, स्कूल जाना होता है, खाना बनाना होता है घर पर, और भी व्यायाम वगैरह करना होता है। तो टाइमिंग को लेकर जो दिक्कत आ रही थी वो अब सॉल्व हो गई है। अब आप किसी भी टाइम, और कुछ जो फॉरेनर्स हैं, मान लीजिए यहाँ पर उनका टाइम अलग होता है, यहाँ पर दिन है, वहाँ पर रात है, अलग-अलग कंट्रीज़ के लोग इसमें रेही क्रिया सीखने के लिए आते हैं, व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करते हैं, हमें ईमेल पर कांटेक्ट करते हैं, तो उनकी भी परेशानी अब सॉल्व हो गई है। अब किस तरीके से क्लासेस होंगी उनकी डिटेल्स आप बहुत ध्यान से सुनो। गुरु भाई मोनीश आपको फुल डिटेल्स बताएंगे किस तरीके से आपको क्लासेस लेनी है, आप किसी भी टाइम ले सकते हैं।
जय सत्यम सिद्धाय नमः। जैसा कि सोम भाई ने आपको बताया कि जो रेही क्रिया योग की जो ऑनलाइन क्लास है उसकी जो टाइमिंग को लेकर जो प्रॉब्लम है वो अब ठीक हो चुकी है। तो अब क्या है, आपको जो रिकॉ-, आपको जो लेक्चर है वो लेक्चर आपको रिकॉर्डेड प्रोवाइड करे जाएंगे। एक ऐप होता है, अगर आपने एक ऐप देखा हो तो अगर आप गूगल प्ले पर जाएंगे, आपकी स्क्रीन पर भी शो हो रहा होगा गूगल क्लासरूम। गूगल क्लासरूम नाम से एक ऐप होता है, आप उस ऐप के थ्रू कभी भी किसी भी वक्त अपनी क्लास ले सकते हैं, चाहे वो आप मॉर्निंग में लें, चाहे चाहे आप इवनिंग में, चाहे आप नाइट में। क्योंकि बहुत हमारे से जैसे गुरु भाई ने बताया कि महिलाएं जुड़ी हुई हैं, डॉक्टर जुड़े हुए हैं, डॉक्टर की जो डॉक्टर्स होते हैं उनकी लेट नाइट ड्यूटी होती है, तो वो सुबह जो हमारी टाइमिंग है, सुबह हमारी लाइव क्लास होती है six A M to six thirty A M, तो वो उसमें कोप अप नहीं कर पाते। तो उसी को लेकर जो प्रॉब्लम थी वो सब सॉल्व हो चुकी हैं। तो मैं एक बार आपको बता दूं कि जो हमारी क्लासेस हैं वो होंगी गूगल क्लासरूम ऐप से। तो आपको क्या क्या चीज़ चाहिए होंगी, सबसे पहला गूगल क्लासरूम ऐप, दूसरा आपको एक ईमेल आईडी चाहिए होगी। ईमेल आईडी चाहे वो आपकी याहू पर हो, चाहे वो आपकी जीमेल हो, जो भी हो, आपको एक ईमेल आईडी कंपलसरी चाहिए। और एक ऐप और होता है गूगल ड्राइव, जो आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, गूगल ड्राइव ऐप होता है। आपको ये तीन चीज़ें चाहिए। पहला मैं दोबारा बता देता हूँ, गूगल क्लासरूम, एक ईमेल आईडी और गूगल ड्राइव ऐप। अगर आपके पास मोबाइल है, चाहे वो आपका एंड्रॉयड मोबाइल हो, चाहे वो आपका आईफोन मोबाइल हो, आप किसी भी मोबाइल पर इसको देख सकते हैं। दूसरा आता है इसका फीस स्ट्रक्चर क्या होगा। फीस स्ट्रक्चर आपका वही होगा जो लाइव क्लास चलता है। अगर आप नए हैं, अगर आपको नहीं पता कि Rehi Kriya Yog में क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या उसका फीस स्ट्रक्चर है, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वहाँ पर हमने कोर्स की पूरी डिटेल्स है, क्या क्या उसकी सीरीज़ है, क्या क्या हर स्टेज की फ़ीस है, आप जाकर उसको देख सकते हैं। एक क्वेश्चन ये भी आता है कि जो हम क्लास प्रोवाइड कराएंगे वो क्लास कैसी होंगी। जो हमारी लाइव क्लास चलती है, जो लाइव क्लास चलती है उसी की आपको रिकॉर्डिंग होगी, क्लास पुरानी नहीं होगी, क्लास आपको अप टू डेट जो लेटेस्ट क्लास है आपको वो वैसे ही प्रोवाइड कराई जाएगी। दूसरा ये भी आता है कि बहुत से लोगों को होगा कि मैं ये चाहता हूँ कि मैं कुछ क्लासेस रिकॉर्ड ले लूँ, कुछ क्लासेस लाइव में ले लूँ। ऐसा नहीं होगा, या तो आप लाइव क्लास में होंगे या फिर आप रिकॉर्डेड क्लास में होंगे। अभी जो हमारी लाइव क्लासेस है उसकी टाइमिंग जो है वो मॉर्निंग में होती है six A M to six thirty A M. तो अगर आप लाइव क्लास लेना चाहते हैं तो six A M to six thirty A M ले सकते हैं। स्क्रीन पर आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स शो हो रही होंगी, आप उन कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर जाके व्हाट्सएप कर सकते हैं कि मैं Rehi Kriya Yog classes को ज्वाइन करना चाहता हूं। और अगर आप चाहते हैं मैं रिकॉर्डेड लूँ तो आप केवल और केवल रिकॉर्डेड ले पाएंगे। हाँ, अगर मान लीजिए आपको कोई डाउट सेशन है तो हम डाउट सेशन में आपको अलाउ कर देंगे कि आप डाउट सेशन लाइव अटेंड कर सकते हैं। लेकिन डाउट सेशन जो लाइव अटेंड होगा, जो उसकी टाइमिंग है वो सिक्स ए एम से लेकर सिक्स थर्टी ए एम तक ही रहेगी। और ये भी है, मान लीजिए अगर आप नहीं एडजस्ट कर पाते, अगर आपको ये है कि नहीं मैं लाइव क्लास में डाउट अटेंड नहीं करना चाहता, तो उसका जो रिकॉर्डेड लेक्चर है वो भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा और आप अपने डाउट जो है वो हमको भेज भेज सकते हैं। जैसा कि जो लाइव क्लास है उसमें आप सब हमको डाउट भेजते हैं, उनके जवाब मिल जाते हैं। तो ऐसे ही अगर आप रिकॉर्डेड क्लास में हैं तो आप हमें अपने डाउट्स भेज सकते हैं और आप जो है उसका जो आंसर है आपको वो रिकॉर्डेड लेक्चर के थ्रू आपको मिल जाएगा। क्लास आपको प्रोवाइड कैसे होंगी, देखिए जो गूगल क्लासरूम ऐप है, हम क्या करेंगे, आपका जो मान लीजिए आप फर्स्ट स्टेज में शुरू होते हैं तो आपको डेली लेक्चर मिला करेगा और वो ट्वेंटी फोर आवर्स तक के लिए रहेगा। मतलब कि जो आपका एक लेक्चर है, मान लीजिए आपने क्लास आप आज से स्टार्ट करते हैं, तो अगर आप आज से टाइम लगाएंगे तो विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स वो लेक्चर एक्सपायर हो जाएगा, फिर आपको अगले दिन फिर नया लेक्चर दिया जाएगा। उसका रीज़न ये भी है, मान लीजिए अगर हम आपको सारे लेक्चर्स एक साथ दे देते हैं तो आप लेजी हो जाएंगे, आपको ये लगेगा कि मैं डेली क्यों लूँ, मैं एक काम करता हूँ कि हफ्ते में चार या पाँच क्लास होती है, मैं क्या करता हूँ कि एक अपना दिन निकालता हूँ, संडे निकालता हूँ, संडे को मेरा एक लेक्चर आधे घंटे का होता है, तो अगर मैं पाँच लेक्चर मानूँ तो अराउंड टू से थ्री आवर्स मेरे बैठते हैं तो मैं एक काम करता हूँ कि मैं संडे को सारे लेक्चर देख लूँ। ऐसा नहीं होगा, उसका रीज़न केवल और केवल यही है कि आपकी जो कंटिन्यूटी है, क्योंकि ध्यान है कोई और चीज़ नहीं है, ध्यान में आपको सिंसेरिटी एक नियम बनाना पड़ता है, तो आपको रोज़ एक लेक्चर दिया जाएगा, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स वो लेक्चर आपका एक्सपायर हो जाएगा। मतलब कि आपको वो जो लेक्चर है वो उसी दिन देखना पड़ेगा जिस दिन आप, जिस दिन वो लेक्चर अपलोड होगा। और अगर आपको जो गूगल क्लासरूम ऐप है, गूगल ड्राइव है और ईमेल आईडी है, इन तीनों चीज़ें में, ये जो तीन चीज़ें हैं, अगर आपको इसमें से कोई भी यूज़ करना नहीं आता, आपको ऐप इंस्टॉल करना नहीं आता, आपको ईमेल आईडी बनानी नहीं आती, तो आप निश्चिंत रहें। जब आप आएंगे, अगर आपको जब आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो आपको ये चीज़ें सब विधिवत सिखाई जाएंगी, तो उसमें आप टेंशन ना लें कि मैं यूज़ कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा। केवल और केवल आपको मोबाइल चाहिए, ये तीन ऐप चाहिए और एक इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, आप आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई इसमें घबराने वाली बात आपकी है नहीं। तो जो आपकी फ़ीस है वो रिकॉर्डेड की सेम रहेगी जैसे आपकी लाइव है। और दूसरा ये है कि Rehi Kriya Yog में जो पाँच स्टेज है, पाँच स्टेज है, तो जो आपको फ़ीस जो डिपॉजिट करनी होती है वो ऐसा नहीं है कि आपको पाँचों स्टेज की एक साथ जमा करनी होती है, सारी स्टेज कंपलसरी है। मतलब कि आपको ये नहीं कि अगर मैं चाहता हूँ मैं दूसरी स्टेज की लूँ तो आप ये नहीं कि मैं पहली स्टेज को स्किप कर दूँ, आपको फर्स्ट स्टेज लेनी है, फिर सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, फिर फिफ्थ। चाहे आप कोई भी ध्यान विधि करते हो, लेकिन आप Rehi Kriya Yog करना चाहते हैं तो आपको ये स्टेज वाइज कोर्स लेना पड़ेगा। और आपको फीस भी स्टेज वाइज जमा करनी होती है। मतलब कि अगर मान लीजिए आप फर्स्ट स्टेज में आते हैं तो आप पहले उसकी जमा करेंगे, जब वो आपका कोर्स पूरा कंप्लीट हो जाएगा फिर आप सेकंड स्टेज की फ़ीस जमा करेंगे। उसमें आप घबराएं ना कि हम जो है आपसे जो एक साथ ही जो हमारी फाइव स्टेज है उसकी फ़ीस चार्ज कर लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको स्टेज वाइज ही फीस जमा करनी होती है और ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। मान लीजिए अगर आपने फर्स्ट स्टेज कंप्लीट कर ली तो ऐसा कुछ कंपलसरी नहीं है कि आपको सेकंड स्टेज की फ़ीस जमा करनी है, वो आपके ऊपर है। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप डिपॉजिट कर सकते हैं, अगर आप नहीं सीखना चाहते तो वो सब आपके ऊपर है। तो अगर आप रिकॉर्ड क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं, रिकॉर्ड या लाइव आप जो भी क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर आपको नंबर शो हो रहे होंगे, आप चाहे कॉल कर सकते हैं, चाहे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, लेकिन रिकमेंड ये है पहले आप एक बार वीडियो को पूरा देख लें। अगर आपको कोई डाउट बचता है तो आप कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं बहुत जल्दी अगली वीडियो में। जय सत्यम सिद्धाय नमः।
जय सत्यम सिद्धाय नमः।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जुड़ा हूँ एक बहुत ही अच्छे टॉपिक से, सेल्फ डेवलपमेंट। सेल्फ डेवलपमेंट क्या कह सकते हैं या फिर इनर डेवलपमेंट। बात यह है, आपको पता है सबको कोरोना चल रहा है, तो अब कोरोना में अभी कल अनाउंसमेंट हुई थी तो कम से कम 21 दिन के लिए तो है ही लॉकडाउन और कर्फ्यू भी बोल सकते हैं। तो अब बात आती है कि हम 21 दिन, बात अभी फ़िलहाल 21 दिन की है, लेकिन ऐसा क्या करें इन 21 दिनों में जो आप डेवलप हो अंदर से, अपने आप को भी अपने परिवार को भी कैसे डेवलप करें। और बात इन 21 दिन की नहीं है, बात तो आप काफ़ी मतलब अपने आप को डेवलप करना तो पूरा लाइफ टाइम प्रोसेस है, जन्मों लग जाते हैं, लेकिन फिर भी आप क्या कर सकते हैं। मेरे को लगा, मैंने, मैं ये चीज़ें बहुत सालों से कर रहा हूँ, मेरे को बहुत फ़ायदा हुआ है, तो मेरे को लगा जब मैं हूँ तो मेरे को भी ये चीज़ शेयर करनी चाहिए। अपने गुरु से भी मैंने हमेशा सीखा है, सीखा है कि अगर कोई चीज़ है भाई, अगर तुमको फ़ायदा हुआ है तो औरों को बांटो। ये थोड़ी ना कि आपको कोई फ़ायदा हुआ और आप इस चीज़ को रख के बैठ गए, या फिर आप डर रहे हैं कि अगर मैं किसी को बताऊंगा तो मेरे पे लोग मतलब हंसे तो नहीं, या फिर कोई मेरी बात मानेगा नहीं मानेगा। उसको रिजल्ट की मत सोचो, केवल जो आपके पास है आपको फ़ायदा हुआ आप औरों में बांटो।
अब इन 21 दिनों में हम क्या कर सकते हैं? इन 21 दिन में ये फ़ायदा होगा, अगर आप करना शुरू करते हैं तो 21 दिन बाद आपकी हैबिट बन जाएगी वो चीज़ और आप उसमें लग जाएंगे। देखो, मेरे हिसाब से पहली चीज़ तो हो सकती है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज कर सकते हैं आप, खुद भी करो, अपने परिवार को भी करवाओ। सब अपने परिवार के साथ हैं, कुछ कुछ हैं जो अपने परिवार के साथ नहीं हैं, जैसे मैं हूँ, मेरे ब्रदर सिस्टर घर पर हैं, मैं किसी कारण से दिल्ली अटका हुआ हूँ और ट्वेंटी वन डेज़ यहीं रहने वाला हूँ। मेरे मन में ही बहुत आया कि यार खास घर चला जाता, मेरे पास टाइम था जाने के लिए, मैंने ऑफिस से भी छुट्टी ले ली थी, मेरे पास टाइम था जाने के लिए, लेकिन किसी कारणों से मैं नहीं जा पाया और मैं अटक गया। फिर मोदी जी का आया कि भाई संडे को जनता कर्फ्यू रहेगा, मैंने सोचा मैं मंडे को चला जाऊँगा, मंडे को सब लॉकडाउन हो गया और मैं यहाँ फंस गया। फिर अब कल आया कि ट्वेंटी वन डेज़ के लिए लॉकडाउन है, तो अब मैं कुल मिला के वन मंथ के लिए यहीं फंसा हुआ हूँ। तो अब मेरे मन में भी आया कि यार मैं जाऊँ, मैं शायद चला जाता, तो एक तरह से आप अंदर से मतलब लड़ते हो अपने आप से, परेशान होना शुरू हो गया कि मैं चला जाता तो मैं कर लेता, मैं वो कर लेता। बट फिर है ना, मैं ध्यान करता रहता हूँ। अभी बताऊँगा मैं आपको मैं किस चीज़ के बारे में कहना चाहता हूँ, आप कैसे अपना सेल्फ डेवलपमेंट कर सकते हैं। अब क्योंकि मैं ध्यान करता हूँ तो फिर मैं ध्यान में बैठा, मैं ध्यान करता रहता हूँ, बैठने उतनी हुई, जैसे मैं ध्यान कर करता हूँ तो अपने दिमाग में आई कि यार चल तू वहाँ जाता, वहाँ अपने फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करता तो क्या हो गया, तू यहाँ पर भी तो अच्छा कर सकता है कुछ। मैं अपना सब पढ़ने का लाया हूँ, PFSSE Yog है मेरे पास, अपनी एक्सरसाइज करता हूँ रोज़ और अपना Rehi Kriya Yog ध्यान करता हूँ। तो ऐसे करते करते मेरे को आया कि भाई मुझ जैसे कई लोग होंगे जो शायद फंसे हुए हों कहीं ना कहीं, मेरे जितने कांटेक्ट में हैं, मेरे मामा भी फंसे हुए हैं दिल्ली, मामी महाराष्ट्र फंसी हुई है। तो अब ये तो नहीं है ना कि हम इक्कीस दिन अपने हाथ पे हाथ रख के बैठे रहें। भाई हो, आप कितना भी टाइम स्पेंड कर लो फैमिली के साथ, लेकिन इक्कीस दिन घर में बंद रहना, सब एक तरह से आके बोर हो जाएंगे। तो फिर इन इक्कीस दिनों में आप क्या कर सकते हैं? देखो, पहला तो ये मेरे हिसाब से कि आप अपने घर वालों को बैठाकर, जो भी है सब, खासकर से यूथ तो एक्सरसाइज करता ही है, भाई अपने घर वालों को एक्सरसाइज कराओ। अब ये नहीं है कि आपको जिम ही जाना ज़रूरी है, आप घर सक, घर, घर पे भी कर सकते हैं। PFSSE Yog है हमारा, power, force, strength, stamina, energy, पंद्रह एक्सरसाइज हैं, बच्चे से बच्चा लेकर बूढ़े से बूढ़ा एक्सरसाइज कर सकता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। इसमें सिद्धांत ये है इसका कि आप अपने बॉडी को टाइट रख के अंदर से आप अपनी बॉडी को कैसे डेवलप कर सकते हैं। और दूसरा ये होता है जो बहुत ही मेन है, अपने अंदर का, मतलब आप अपना अंदर को कैसे डेवलप करें, अपने अंदर को, मतलब कि आप देखो इक्कीस दिन है, या तो ये इक्कीस दिन मैं ऐसे बता सकता हूँ कि ठीक है Facebook चला लिया, Instagram चला ली, ये मीम्स देख ली, वो मीम्स देख ली, न्यूज़ देख ली कि आज ये हुआ, आज इतनी जाने गई, आज ये वो हुआ, वो इक्कीस दिन चलेगा। और अभी कोरोना एक तरह से बढ़ेगा फिर एक साथ गिरेगा, अभी तो बढ़ेगा। और ये डर है ना, ये डर भी फैलेगा तो फैलेगा।
और अब डर के मारे अब आदमी वैसे बीमार ना हो, लेकिन जब वो डरता है ना तो वो अंदर से वैसे बीमार हो जाता है। अब होता क्या है, कोरोना चल रहा है, अब आपको हल्की सी भी छींक आई, अब भाई डर का माहौल है कि मेरे को कोरोना लग जाए, मेरे को कोरोना ना लग जाए, खासकर से दिल्ली वालों में तो है। अब उनका डर ही उनको बीमार कर देगा। अब वो हल्के से बीमार हुए, उनको हल्का सा बुखार हुआ तो उनको लगेगा कि यार मेरे को तो नहीं होगा कोरोना। मतलब आपकी साइकोलॉजी आपको बीमार कर देगी, क्योंकि आप अंदर से अभी इतने डेवलप नहीं है। तो मैं उसी की बात कर रहा हूँ कि आप अपने आप को अंदर से कैसे डेवलप कर सकते हैं। 21 दिन में कह चुका या तो आपके पास ये ऑप्शन है, ठीक है मैं ये कर लूँ, ये कर लूँ, ये कर लूँ, अपना टाइम ऐसे ही बिता दूँ, ठीक है 21 दिन बाद मेरी लाइफ वैसे वैसे चल रही थी, वैसे वैसे चलेगी चलेगी। और ये मैं देना चाहता हूँ मैसेज यूथ को, ये जो यूथ के लिए बहुत अच्छा है। भाई माँ बाप बड़े हो गए, उनको वो अपना जितना बेस्ट था वो अपने लिए कर चुके, आपके लिए भी कर चुके और कर भी रहे हैं और करेंगे भी जब तक हैं। अब यह है कि आप अपने लिए और अपनों के लिए क्या कर सकते हैं, मैं बात उसकी कर रहा हूँ। देखो सबसे पहले आता है हमारे जो, जो पहले गुरु परंपरा थी वो भी बताते थे ध्यान। आप अपना बैठकर घर पर ध्यान कर सकते हैं। अब ध्यान का मतलब क्या होता है, ध्यान को वैसे मैं एक तरह से कह सकता हूँ मेडिटेशन, लेकिन मेडिटेशन नहीं होता। मेडिटेशन में तो ये आप अपना आँख बंद करके बैठ गए, अपने आप को आप नोटिस कर रहे हैं, मतलब नोटिस मतलब कि हाँ ठीक है आप अपना अच्छा महसूस कर रहे हैं, शांत हैं, आप अपना मन शांत है, लेकिन उससे कोई फ़ायदा नहीं होता। फ़ायदा इसलिए नहीं होता क्योंकि आपने मान लीजिए कहाँ से सीखा ये, मैं, मैं मानता हूँ कि मेडिटेशन हम लोग सीखते हैं यूट्यूब से। यूट्यूब से किससे सीखते हैं? अभी मैं ध्यान की बात नहीं कर रहा, अभी मैं बात कर रहा हूँ मेडिटेशन की। मेडिटेशन किससे सीखते हैं? किसी भाई कोई भी है वो अपना पैसा कमाने के लिए जो यूट्यूब पर है उसने सिखा दिया कि आप अपना यहाँ ध्यान दो, अपनी सांसों पर ध्यान दो, मतलब कुछ भी बहुत है। आप अभी जाओगे यूट्यूब पर आपको बहुत सी वीडियो मिल जाएंगी कि ऐसे मेडिटेशन करें, ऐसे करें, ऐसे करें। I am talking about inner development, inner upliftment. मतलब आप अपने, अब जैसे कोरोना चल रहा है तो आप अपने ध्यान से अपने घर वालों को कैसे एक हिम्मत दे सकते हैं, खुद में कैसे हिम्मत रख सकते हैं, और अपने आगे के लिए भी, चाहे कैरियर हो चाहे कुछ भी हो, उसको भी कैसे बेहतरीन बना सकते हैं। अब बात आती है ध्यान क्या होता है। ध्यान होता है मैं अपनी आत्मा को जानूं कि भाई आखिर मैं हूँ, मैं क्यों आया हूँ। वो तो खैर बहुत बात का सवाल होगा, लेकिन बात यह है मैं अपने आप को जानूं, मैं अपना डेवलपमेंट कैसे करूं। और ध्यान केवल बता सकता है गुरु जी, जो पहले गुरु परंपरा चलती थी अब भी है, लेकिन अब आप वो गुरुज वो वाले नहीं है, मतलब कि बहुत अब ज़्यादातर लोगों ने प्रोफेशन बना लिया है। जैसे कि आप केस देख सकते हैं, कुछ बाबा हैं हमारे जेल में, आप बहुत से केस देख सकते हैं कि अपना पैसा कमाने के चक्कर में वो पब्लिक का बेवकूफ़ बनाते हैं। फिर पब्लिक भी कहीं ना कहीं, अब ज़्यादातर केस ऐसे होते हैं पब्लिक का भी विश्वास उठ जाता है, वो अपने घर बैठते हैं। भाई क्यों आखिर सब गुरु के पास क्यों भागते हैं? सबको पता है कि मैं कितना पैसा कमा लूँ, कुछ भी कमा लूँ, कुछ भी कर लूँ, लेकिन मेरे मन को अगर शांति नहीं है, मेरे पास मेरी हेल्थ नहीं है, मेरे पास मेरा इनर मेरा कोई इनर मन पर अपना काबू नहीं है, तो मैं काबू मतलब मेरा वो बढ़िया नहीं है, तो मैं क्या करूँगा ऐसे पैसे का। आप खूब करोड़पति हो जाओ, लेकिन आपकी हेल्थ सही नहीं है, आपका मन सही नहीं है, आपको वो पैसा व्यर्थ है, वो किसी काम का नहीं है। अब ध्यान करवाता है कौन? गुरु। बैक टू टॉपिक, टॉपिक पर मैं लौटता हूँ। ध्यान करवाते हैं गुरु। गुरु, अच्छा अब गुरु कौन होता है भाई? गुरु होते हैं वो, ये नहीं कि जैसे आप हैं भाई, यूट्यूब पर बहुत सारे गुरु हैं, मैंने भी देखे हैं। ये नहीं कि वो किसी भगवान को पकड़ के बैठे हैं कि अच्छा मैं तो इसको मानता हूँ, मैं इसको मानता हूँ, मैं इसको मानता हूँ, मतलब वो चुपके हुए हैं भगवान से। गुरु होता है आत्म साक्षात्कारी। आत्म साक्षात्कारी मतलब वो अपनी आत्मा को जानता है। ऐसा नहीं है वो देवी देवता को नहीं मानता, सबको मतलब वो मानते हैं, लेकिन वो अपनी आत्मा को जानते हैं, वो चुपकते नहीं है किसी भगवान पर। गुरु कभी भी किसी भगवान पर नहीं चुपकते, ना किसी को चुपकवाते, वो कभी अपने आप को नहीं पुजवाते। वो केवल दूसरों अपनी आत्मा को जानते हैं और दूसरे को भी उपदेश देते हैं कि भाई तू भी अपनी आत्मा को जान। अब अपनी आत्मा को कैसे जानते हैं हम? आप अपना इन दिनों, सबसे बढ़िया है इन दिनों आप अपना ध्यान कीजिए। इन 21 दिन में एक बहुत अच्छी बात होगी कि आपका ये जो ध्यान करना है आपका हैबिट बन जाएगा। मैं बताऊंगा अभी ध्यान कैसे करते हैं। इन 21 दिनों में ये आपकी हैबिट बन जाएगी और आप इसको कंटिन्यू कर देंगे। अब ध्यान की बात, हो सकता है भाई आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि भाई ठीक है, ये खुद कह रहा है कि एक गुरु करवाते थे तो मैं कोई गुरु नहीं हूँ, तो फिर मेरी बात का कोई क्यों, कोई क्यों विश्वास माने? भाई मैं यहाँ ध्यान सिखा रहा हूँ, हो सकता है मैं किसी का बेवकूफ़ बना रहा हूँ, तो फिर मेरी बात आप क्यों मानेंगे? लेकिन मैं जहाँ रहता हूँ ना, मेरे गुरुजी हैं स्वामी सत्येंद्र जी महाराज, उनका यूट्यूब पर भी चैनल है, बुलंदशहर के, बुलंदशहर में रहते हैं वो, शनिदेव मंदिर के पीछे। वो गुरु हैं, वो आत्म साक्षात्कारी है। मैंने उनके यहाँ चीज़ें देखी हैं, मैं उनके यहाँ कई सालों से जुड़ा हुआ हूँ, मैंने अपने दर्शन करे हैं, मैंने उनके गुरु मंत्र से उनके जो ध्यान की विधि है Rehi Kriya Yog, उसको यूज़ करके, मतलब उसका निरंतर नियम करके मैंने खुद अपने जीवन में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें देखी हैं, अपने काम सारे बनते हुए देखे हैं, अपना मन इतना शांत देखा है, दूसरों की बीमारी ठीक कर रखी है, अपने घर वालों को मैं दूर रहता हूँ, मेरे भाई बहन दूर रहते हैं, हम सब जुड़े हुए हैं, घर वाले अकेले रहते हैं घर पर, मम्मी पापा। यहाँ बैठकर मैं उनका ध्यान कर सकता हूँ, मैं उनको एक तरह से एनर्जी दे सकता हूँ। अब कोरोना चल रहा है, मैं खुद दिल्ली में हूँ, यहाँ पर आसपास भी बहुत केस हैं कोरोना के, तो अब ये तो हो सकता, अब मैं अगर ध्यान नहीं करता तो मैं भी परेशान होकर बैठ जाऊँगा कि यार मेरे को ना हो जाए कोरोना, मेरे को ना हो जाए। और वो कोरोना होगा नहीं, लेकिन आपकी जो खुद की सोच है ना, क्योंकि आप अंदर से तो ताकतवर नहीं हो, वो आपको बीमार कर देगी। और वो केवल कोरोना केस में नहीं, वो हर केस में, चाहे अपना किसी करियर के फील्ड में जाओ, चाहे किसी फील्ड में जाओ, आप एक ना हमेशा अंदर से डरे रहोगे, एक चिंता में रहोगे कि यार मेरा काम होगा नहीं होगा, मेरी चीज़ होगी नहीं होगी। टॉपिक पर लौटते हैं। तो ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैंने चीज़ें करी हैं, मेरे को बहुत फ़ायदा हुआ है, तो आप भी, आपको भी करनी चाहिए। और मैं खुद गुरु की निगरानी में रहा हूँ, स्वामी सत्येंद्र जी महाराज हैं, वो खुद आत्म साक्षात्कारी हैं।
खुद उनके पास सिद्धि है, अपनी सिद्धि है। और एक गुरु की खास बात यह भी होती है कि भाई गुरु से सिद्धि होती है, सिद्धि से गुरु नहीं। सिद्धि का मतलब होता है, जैसे आप, मैं देसी भाषा में कह सकता हूँ, जो आप कहते हैं पावर्स, भूत भविष्य देखने की पावर, अपने फ्यूचर देख सकते हैं, अपने जन्म देख सकते हैं, किसी और का भूत भविष्य बता सकते हैं। तो वो उन्होंने अपनी तपस्या से, अपने ध्यान से वो सिद्धि को अपने, मतलब सिद्धि उनसे होती है, सिद्धि से वो नहीं होते, क्योंकि वो इतना ध्यान करते हैं, वो सब चीज़ करते हैं और औरों को बताते भी हैं। तो all I am saying is, इन दिनों आप ध्यान कर सकते हैं, ध्यान करिए और आपको बहुत फ़ायदा होगा। और ये 21 दिन की बात नहीं है, बात यह है कि 21 दिन में अगर आप ये चीज़ की हैबिट डाल देंगे ना, आप 21 दिन में क्या, मैं आप कह रहा हूँ आप करके देखिए, आप एक हफ्ते के अंदर अपने मन को बहुत शांत पाएंगे, अपने घर वालों से, मतलब आपके बिहेवियर औरों से अच्छे होंगे, आप चीज़ें समझना शुरू कर देंगे, एक चिंता में नहीं रहेंगे, एक चिंतन में रहेंगे कि यार ऐसा क्यों, क्या, मतलब आपकी सोच एक खाली नहीं जाएगी, एक प्रोडक्टिव सोच हो जाएगी ध्यान करने से। आप अपने घर वालों को, जैसे अब सब चिंता में, सब टेंशन में, आप पता लगा सकते हैं कि यार आखिर क्या बात है, आखिर क्या मुझसे कुछ गलती होती है कि मेरी क्यों लाइफ इसी हो जाती है, घर वाले क्यों टेंशन में है, मतलब आप वो अगर उनको भी करवाओगे तो एक टेंशन ना गायब हो जाएगी। और अब ध्यान करते कैसे मैं आपको वो बताता हूँ। हाँ, तो अब बात आती है हम ध्यान करते कैसे हैं। अब देखिए, अगर आप किसी गुरु से जुड़े हुए हैं तो गुरु मंत्र होता है या फिर आपके इष्ट का कोई मंत्र है और आप जो इसी में मंत्र में मान्यता रखते हैं, लेकिन सबसे सर्वश्रेष्ठ गुरु का मंत्र माना गया है और गुरु को भी माता पिता भगवान से ऊपर माना गया है। अब ध्यान की विधि क्या है, अपना सिंपल बैठ जाइए। आप बैठे, इसमें बात बैठने की नहीं है, आप बैठे लेटे कुछ भी हो, कोई नहाने धोने किसी का कोई वो नहीं है कि हाँ भाई मेरे को नहा के ही बैठना है या कुछ वो करना है। सिंपली आपको अभी अपने आप को जानना है कि भाई अपनी आत्मा को कैसे जानो। आप सिंपल अपना बैठ जाइए, अपनी आंखें बंद करिए और अपने मन की आंख से देखने की कोशिश करिए। किसको देखने की कोशिश करिए? अपने पैर से लेकर, अपने पंजों से लेकर अपना यहाँ तक का हिस्सा, मूलाधार, अपना पैर से आप अपने यहाँ तक को देखने की कोशिश करिए, मूलाधार तक की, अपने पैर और अपने पैर के पीछे का हिस्सा यहाँ तक देखिए। फिर यहाँ से ऊपर आइए, यहाँ से आइए अपना आप, आप ये जो हमारे छाती तक होता है यहाँ तक आइए। इस इतने हिस्से को देखने की कोशिश करिए और इतने हिस्से में आपको ये भी कवर होंगे आधे हाथ, मतलब यहाँ से यहाँ आएंगे तो आपके ये भी तो कवर होंगे, ये हाथ और ये पीछे का हिस्सा और ये हाथ और ये पीछे का हिस्सा। इतने हिस्से में आपने अब इसको देखिए, अपने पैर, अपना ये मूलाधार से यहाँ तक आया आप छाती तक, अपना पेट, अपनी कमर, इतना हिस्सा, और इतने हिस्से में आपके हाथ भी आ रहे हैं। अपने अगर अपने अगर आप अपने हाथ ऐसे रखें, फिर आप ऊपर आते हैं, फिर अपनी छाती से लेकर अपने कंठ तक का, यहाँ तक का अपने आप को देखने की कोशिश करिए अपनी, अपने मन की आंख से। फिर इतना पीछे का हिस्सा, फिर कंठ से आए अपने आप यहाँ तक, माथे तक, अपना चेहरा देखने की कोशिश करिए, फिर ये अपना माथे से अपना सिर और ये इतना हिस्सा देखने की कोशिश करिए, फिर इसको रिपीट करिए। अब आपको ये देखने में बड़ा जनरल लग रहा होगा कि यार पहले मैंने अपना पैर देखे, मूलाधार तक, मूलाधार से मैं अपना आया छाती तक, छाती से कंठ तक, कंठ से माथा, माथा सिर और अपने जब मैं यहाँ मतलब फिर मैं रिपीट हो गया। अब आपको ये देखने में बड़ा ड्रामेटिक लग रहा होगा कि यार ये क्या हो रहा है, ये क्या करवा रहे हैं आप। मैं गारंटी देता हूँ आप इसको एक हफ्ते करके देखिए, आपका मन बहुत शांत रहेगा और ये आपको आगे फ़ायदा देगा। हाँ, आपके पास गुरु मंत्र नहीं है तो आप हमारा मंत्र जो है सत्य ओम सिद्धाय नमः, ये किसी देवी देवता का मंत्र नहीं है, ये आपकी अपनी आत्मा का मंत्र है। आप इसका जप करेंगे ना, आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप अपना मन, अपना, अपना मन ना शांत पाएंगे। क्योंकि अभी जो फ़िलहाल एनवायरनमेंट है ना, क्योंकि अभी की बात नहीं, मैं तो अभी की बात इसलिए कर रहा हूँ कि अभी ज़्यादा अशांत एनवायरनमेंट है, वरना तो अशांत एनवायरनमेंट जब है जब आपका मन अशांत हो। जब आपका मन बहुत बढ़िया हो ना, तो फिर बाहर कितने भी डिस्टर्बेंस हो आप खुश रहते हैं हमेशा। आपका मन अगर अशांत है, आपके मन में वो हलचल है, तो आप वो इतनी बाहर कितनी शांति हो, आपको शांति नहीं है। आप अभी जो ध्यान है ना, ध्यान का एडवांटेज इस दिन बहुत होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं हम बहुत फ़िलहाल कोरोना को लेकर डरे हुए हैं। अच्छा, कोरोना आया है, अब एक तरह से एक वायरस और नए वायरस भी पैदा करता है। अभी चाइना में एक और बीमारी सुनने में आई है, फ़िलहाल तो मैं इंडिया की बात करता हूँ। अब एक वायरस ना कई वायरस को देता है, मतलब जैसे कोरोना हुआ तो कोरोना ने कहीं ना कहीं और वायरस भी अपने वो करे होंगे, जैसे कि छींक वाले वायरस हो गए या फिर बुखार वाले हो गए। तो अब आप डरे तो हुए हैं, कहीं ना कहीं हर एक की तबीयत हल्की सी डाउन है एनवायरनमेंट चक्कर में। मेरी भी तबीयत भी हल्की सी बहुत डाउन है कहीं ना कहीं। जैसे मैं रात को सोने को जाता हूँ तो नाक गर्म सी रहेगी होगी। तो अब अगर आपका मन ताकतवर नहीं है तो आप डर जाओगे, यार मेरे साथ ही क्या हो रहा है, इतने दिन हो गए मेरी नाक गर्म सी हो रही है, मेरी आँख गर्म सी हो रही है, मेरा गला ऐसा हो रहा है टाइट टाइट सा, तो कहीं मेरे को तो कोरोना नहीं हो गया, मेरे को तो नहीं हो गया। अब आप डरे रहेंगे कि कहीं मेरे को तो नहीं हो गया, मेरे को हो गया तो मेरे घर वालों को हो जाएगा। और आप डर डर के डर डर के अगर आपको ना हो ना बीमारी तो बीमारी हो जाएगी। फिर ना चाहते हुए भी आपको क्या करना पड़ेगा, अपना टेस्ट करवाना पड़ेगा। All I am saying is आप ध्यान कीजिए, अपने आप को तो स्वस्थ कर ही देंगे, अपने घर वालों को भी स्वस्थ कर देंगे। तो मेरे हिसाब से तो यही मैसेज है कि आप ध्यान कीजिए इस दिन जितना कर सकते हैं। और दूसरा, एक्सरसाइज करवाइए। भाई मैं एक्सरसाइज जानता हूँ, मैं अपने घर वालों को करवाता हूँ। घर वाले कहाँ कर पाते हैं अपने दैनिक जिम्मेदारी को लेकर, बच्चों की जिम्मेदारी, ये जिम्मेदारी, वो कहाँ कर पाते हैं एक्सरसाइज। तो आप उनको एक्सरसाइज करवाइए ना। ठीक है भाई, वो पुशअप्स नहीं कर सकते या फिर वो बहुत हैवी वर्कआउट नहीं कर सकते, पफसी की एक्सरसाइज है, power, force, strength, stamina, energy, वो कर सकते हैं। मैं आप यूट्यूब पर जाइएगा, टाइप करेगा स्वामी सत्येंद्र जी महाराज, वहाँ पफसी योग की पंद्रह एक्सरसाइज हैं, fifteen for man and fifteen for women, दोनों सेम ही एक्सरसाइज हैं, दोनों की वीडियो डली हुई है। महिला कैसे कर सकती हैं वो भी, पुरुष कैसे कर सकते हैं वो भी। तो इन दिन आप एक्सरसाइज करिए, एक्सरसाइज करेंगे तो वैसे आपकी इम्यूनिटी हाई रहेगी, कोई कोरोना कुछ नहीं, किसी प्रकार की नेगेटिविटी नहीं। और जब अपना मन स्वस्थ होता है तो बुद्धि भी स्वस्थ होती है। A sound mind lives in a sound body.
और ध्यान कीजिए। और एक और मैसेज, स्टे एट होम, बाहर ना निकलें। कोरोना कोई मजाक नहीं है, ये मजाक लिया था, लेते लेते ही इतना बढ़ गया, मजाक ले लेके इतना बढ़ गया। इसको मजाक ना लें, अपना घर में बैठे भाई, ध्यान करें, अपने अपने आप को डेवलप करें। 21 दिन में ये थोड़ी ना कि 21 दिन में ख़राब जान तू भाई। यूथ जो होता है ना, यूथ का जो एज होती है, खासकर से 22-23 साल, ये जो हमारे 20 से जो 25 साल तक होते हैं, ये बहुत कीमती होते हैं। ये टाइम है, ये टाइम लौट के नहीं आएगा। चॉइस आपकी है कि मैं ये टाइम को जो है यूज़ करूँ, डेवलप करूँ अपने आप को, या फिर ठीक है मेरी ज़िंदगी तो चल रही थी, मुझे कोई शौक नहीं और मैं इसको व्यर्थ कर दूँ। Choice is yours. तो ध्यान करें, Rehi Kriya Yog करें और एक्सरसाइज करें। हेलो फ्रेंड्स, welcome back. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ आपका, मैंने पिछली वीडियो आपको बताई थी मेंटल हेल्थ के ऊपर, इनर डेवलपमेंट, Rehi Kriya Yog. इस कोरोना वायरस में आप अपनी हेल्थ तो कैसे कर सकते हैं अच्छी, अपनी फैमिली की हेल्थ कैसे अच्छी कर सकते हैं। इस वीडियो के बाद मुझसे कई लोगों ने कई चीज़ें पूछी, जैसे कि यही विधि क्यों करें भाई, आपने जो विधि बताई थी Rehi Kriya Yog, अपना वो जो मैं बताया था पैर से लेकर मूलाधार, मूलाधार से लेकर छाती, छाती से गले, गले से यहाँ पर, यहाँ पे सिर पे, फिर रिपीट करेंगे इसको, तो यही विधि क्यों करें। दूसरा जी, मैंने एक मंत्र बताया था, अगर आपके पास कोई मंत्र नहीं है तो आप सत्यम सिद्धाय नमः मंत्र का जप कर सकते हैं, तो वही मंत्र क्यों। और ये कि ये जो एनर्जी है, आपने अपना हम अपने लिए तो बता दिया कि भाई मैं अपने में ध्यान करूं, लेकिन आपने ये नहीं बताया कि मैं अपने फैमिली में कैसे ध्यान कर सकता हूँ या किसी और में कैसे ध्यान कर सकता हूँ, और वो जो ध्यान है वो वर्क कैसे करता है, आखिर ऐसा क्या है इसमें। तो मैं शुरू करता हूँ। पहला मैं उठाता हूँ कि आप इस विधि को क्यों करें और ये क्या करती है विधि ऐसा। तो ना जो हमारी ह्यूमन बॉडी होती है इसमें चक्र होते हैं। अगर आप आध्यात्म के तौर पर देखें तो हमारे बॉडी में चक्र होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, जैसे कि मूलाधार, स्वाधिष्ठान, नाभि, हृदय, कंठ, आज्ञा चक्र और सहस्त्रार। और साथ के साथ ग्रह होते हैं, आपको पता होगा कि सूर्य हो गया, चंद्रमा हो गया, शनि, राहु, केतु, इसी तरह से हमारे ये ग्रह होते हैं। अब क्या होता है रेही, रेही क्रिया। रेही का मतलब होता है, आपने देखा होगा जैसे गांव में होता है ना, अपने गांव में देखा होगा जो रेही जो होती है, मतलब जिससे दही का वो बनाते हैं हम, दही को जब बेलते हैं ना ऐसे रेही, जब उसको चलाते हैं तो जो एंड प्रोडक्ट होता है ना, उसको आप चलाओगे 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 तो उस जो एंड प्रोडक्ट निकलता है, आप उससे शायद वो बना सकते हैं, अपना घी भी बना सकते हैं, पनीर भी बना सकते हैं, कुछ भी। मतलब बेसिक इसका अगर मैं आपको सिंपल समझाऊँ तो ये है। तो सिंपल इसमें होता है, जब आप Rehi Kriya Yog करोगे ना ऐसे एक, एक जैसा आप करोगे ना इसको कि अपने पैर से यहाँ तक आए, मूलाधार तक, मूलाधार से छाती, छाती से गला, गला से अपना ये माथा, माथा फिर सिर, फिर अपना घुमाएंगे, तो आपका ये सर्कल बन जाएगा। जब ये सर्कल बनेगा तो जितने भी आपके ग्रह हैं, जितने भी, जितने भी आपके ग्रह हैं, जितने भी चक्र हैं, तो ये ना आपस में ऐसे इसमें घर्षण, घर्षण शुरू होगा, मतलब ये आप आपस में और रेही चलनी शुरू होगी इनके बीच। तो ये सारे संतुलन माने शुरू रहेंगे आपके, संतुलन माने शुरू होंगे और फिर आपकी वर्क करेगी टेक्निक। आपके अंदर जितने भी जो आपके ये नेगेटिव फोर्स होते हैं, जैसे कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, अहंकार, मतलब कि लस्ट और ग्रीड हो गया, अटैचमेंट, जेलसी, ईगो एक्सेट्रा, ये जो सारी चीज़ें होती है ना, ये सब बैलेंस में आ जाती हैं। क्योंकि अगर आप कहो कि भाई मेरा मेरा क्रोध कम हो जाए, मेरे को किसी से लालच ना रहे या मेरा मोह हट जाए, वो नहीं हट सकता। लेकिन हाँ, जब वो आप कुछ भी कर लो, आप कितनी पूजा कर लो, कुछ भी कर लो, ये चीज़ें जा ही नहीं सकती। क्योंकि अगर काम भाव नहीं है आप में तो आप क्रिया कैसे करोगे? मतलब आप में अगर काम भाव तो आप वो जो काम करने की एनर्जी है वो कहाँ से लाओगे? जो आप अपने ऑफिस में काम, कुछ भी काम करते हो, उसकी एनर्जी कहाँ से लाओगे? तो ये तो आप भूल जाओ कि भाई मैं तो ऐसा चाहता हूँ कि मेरा गुस्सा ख़त्म हो जाए, मेरे को कुछ नहीं आए। जब आप रही करते हैं तो सारी चीज़ें, जितने भी आपके ग्रह हैं, जितने भी आपके चक्र हैं, ये सब आपके बैलेंस में आने शुरू हो जाते हैं। इनसे क्या होता है, ये जितनी भी हमारी वो क्रोध हो गया, जितना भी मोह हो गया, ये सब चीज़ें बैलेंस में आती हैं। और जब ये चीज़ें बैलेंस में आती हैं तो ये ना जितनी भी एक्सेस चीज़ होती हैं, जितना भी माना हो सकता है आपको बहुत गुस्सा आता हो, आपको बहुत लालच है, लेकिन आप चाहते हो कि नहीं नहीं यार मेरे को कोई लालच नहीं रहे किसी चीज़ का, मतलब ले रहे नहीं, फालतू ना रहे, मतलब चीज़ें बैलेंस में आ जाएँ। जब आप Rehi Kriya Yog करोगे, जब एक सर्कल सा बनाओगे, तो यही चीज़ कन्वर्ट हो जाएँगी आपकी लव में, प्रेम, पीस, शांति में, काइंडनेस, कर्म, दान, डोनेशन हमारे उसमें भी बताया गया है। गुरुओं के कालों में गुरु जी गुरु जी बताते हैं कि दान, तप, सेवा, ये तीन चीज़ें होती हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं। और जैसे कि आप जब Rehi Kriya Yog करोगे तो आपकी जो जितनी भी नेगेटिव फोर्स है ना, ये सब पॉजिटिव में चेंज हो जाएँगे, करते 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 करते। और इसमें सबसे अच्छी चीज़ है कि यहाँ पर कोई ना देवी देवता नहीं है, मतलब आप किसी भगवान की पूजा नहीं कर रहे, किसी की कुछ नहीं कर रहे। अब आपको लगेगा है कि मतलब भगवान की पूजा नहीं कर रहे और अच्छी बात है जी। आप आप किसी भी भगवान को देखो, जैसे कि मैं आपका एक एग्जांपल उठाता हूँ, जैसे कि एक बहुत ही मशहूर किस्सा है, मशहूर मतलब एक बहुत ही अच्छा किस्सा है कि जैसे आप मीरा का एग्जांपल देखो। मीरा जो थी वो किशन जी को पूछती थी। किशन जी मतलब इतनी वो किशन जी को पूछती थी कि उनको खुली आंख से किशन जी दिखने शुरू हो गए थे कि किशन जी मेरे साथ सो रहे हैं, किशन जी मेरे साथ बैठे हुए हैं, किशन जी किशन जी मुझे खाना खिला रहे हैं। मतलब सब चीज़ें उनको इतनी वो थी कि वो खुली आंख से किशन जी को अपने आसपास देखती थी। लेकिन एक टाइम बाद आकर वो उकता गई, लेकिन उनके मन को शांति नहीं मिली कि यार किशन जी, किशन जी, किशन जी, मतलब वो, मतलब आप खुद सोचो, आप आपके सामने भगवान है, आप सब चीज़ें देख रहे हो, फिर भी आप अब भी परेशान हो। और वो इतनी परेशान हो गई, इतनी परेशान हो गई कि वो अपनी किशन जी की मूर्ति रखती थी अपने पास, वो अपने गई, वो, वो किसी गुरु जी के पास गई। गुरु थे रैदास मुनि, वो गुरु जी के पास गई। अब गुरु जी के पास गई, गुरु जी ने कहा कि कौन, तो उनका जवाब था कि मैं खुद को जानने आई हूँ, मेरे को नहीं पता मैं कौन हूँ, मैं अपने आप को जानने आई हूँ। यहाँ से शुरू होता है गुरु का। गुरु का क्या माने गए, भगवान से भी ऊपर, जहाँ भगवान खत्म है वहाँ गुरु शुरू है।
तो उन्होंने कहा वही जानने आई हूँ। तो जैसे उन्होंने गेट खोला, रैदास मुनि ने कहा भाई ये दो दो कौन, ये किशन जी और तुम भी। तो उन्होंने कहा पहले तो ये किशन जी की मूर्ति हटाओ, अपनी आत्मा को जानो, Rehi Kriya Yog करो, तभी तुम्हारा आत्म साक्षात्कार पॉसिबल है। तो आप खुद देखो, वो अपने किशन जी को मानती थी, वो भगवान की पूजा करती थी, उसके बावजूद भी कहीं शांति नहीं मिली। Rehi Kriya Yog का ये सबसे बेस्ट एडवांटेज है, क्योंकि आप किसी की भी पूजा करो, लेकिन जहाँ आप अदर्स से हो ना, अदर्स, जहाँ आपके अलावा अदर्स है, वहाँ आपको शांति नहीं है। आप अपनी चाहे अपनी लाइफ में कोई एक्सपेरिमेंट एक्सपीरियंस देख लेना, कुछ भी सही, जहाँ आप किसी और में उलझे हुए तो आपको शांति नहीं है, चाहे वो धर्म हो चाहे कुछ भी हो, आप जहाँ औरों में उलझ गए वहाँ आपके मन को शांति नहीं है। सेम एक किस्सा होता है रामकृष्ण परमहंस, जो हमारे विवेकानंद जी के गुरु थे, वो करते थे काली जी की सिद्धि जी, वो काली की सिद्धि करते थे। अब उनको, अब वो काली सिद्धि करते थे, अब उनको जाना था अपना समाधि में, निर्विकल्प समाधि सबसे उच्च समाधि में माना गया है, निर्विकल्प समाधि में जाना था उनको। तो अब जैसे वो ध्यान में बैठते थे तो उनको ध्यान में बैठने के बाद सीधे सीधे काली दिखाई देती, मतलब वो काली दिख रही है बार बार आंख बंद करते ही। अब वो अपने नहीं, वो अपने नहीं जा पा रहे निर्विकल्प समाधि में। उन्होंने क्या करा, अपनी जो काली जो उनकी आ रही थी बार बार, उन्होंने काली के हाथ से तलवार खींची और काली की गर्दन उड़ा दी। उसके बाद वो एंटर हुए अपने निर्विकल्प समाधि में। यहाँ पर भी देखो कितना बड़ा एग्जाम्पल है, विवेकानंद जी गुरु रामकृष्ण परमहंस, उनको भी अपने इष्ट की जिसकी वो साधना करते थे काली जी को, उनको हटाना पड़ के खुद का ध्यान लगाना पड़ा, तभी वो आत्म साक्षात्कार मतलब पूर्ण हो पाए। इसीलिए ये बेस्ट है, क्योंकि आप अपना ध्यान लगा रहे हैं, कोई और पर्सन नहीं। दूसरा ये भी होता है कि मान ले चलिए आप किसी से ये हो गया कि चलो मैं इन भगवान की पूजा करता हूँ, लेकिन वो आपके सामने पर्सनली प्रेजेंट नहीं है, आपकी कभी उनसे कोई बातचीत नहीं है, आप नहीं जानते कि उनके क्या थॉट हैं। बुक्स में पढ़ा है वो अलग है, लेकिन जो आप रियलिटी में जो फेस टू फेस होता है ना, आप उनकी पर्सनैलिटी जानते हैं, तो उसमें एक ज़्यादा अटैचमेंट, ज़्यादा प्यार, ज़्यादा पॉजिटिविटी रहती है। और वो जो आप करना चाहते हो कोई भी पूजा पाठ, लेकिन उसमें वो होता है। अब आप किसी भगवान को देखो, कोई भी भगवान किसी भगवान की पूजा नहीं करता, कोई मूर्ति पूजा नहीं, सबका अपना है कि वो अपने आप, आप में ध्यान लगाते हैं और Rehi Kriya Yog करते हैं और अपने ग्रहों का, अपने चीज़ों का शोधन करते हुए अपना आत्म साक्षात्कार पाते हैं। इसी से ही आपको शांति मिलेगी। अब आता है कि एक और सवाल आया था कि अगर Rehi Kriya Yog करेंगे तो उससे होगा क्या। मैं बता चुका आपको, ग्रहों का शोधन होगा, आपके सारी चीज़ें सुधरेंगी, आपका जो नेगेटिव और पॉजिटिव में चेंज होगा। और आप ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकते हैं कि अपना मंत्र के साथ यज्ञ कर सकते हैं, हवन। हवन आपको लग रहा होगा हवन खुद कर सकते हैं, जी आप खुद कर सकते हैं। किसी को पेमेंटेड, कोई भी पेमेंटेड पंडित जी है उसको कोई बुलाने की जरूरत नहीं है। भाई देखो, अगर जितनी पॉजिटिव वाइब्रेशन के साथ आप अपना काम कर सकते हो वो कोई थर्ड पर्सन नहीं कर सकता।
जब तक वो कोई आत्म साक्षात्कारी गुरु ना हो। आत्म साक्षात गुरु ने तो कह दिया तो काम हो गया। अब आप किसी पंडित को बुलाओगे, वो क्या कहेगा कि जी मैं आपके इतने जप कर दूंगा, इतने जप कर दूंगा, मेरे को इतने रुपए लगेंगे। आपने कहा चलो ठीक है भाई, पूजा पाठ तो हो रही है, पैसे दे दूंगा। उन्होंने कहा चलो जी मैं इतने इतने रुपए में आपके इक्कीस हज़ार या एक लाख सवा लाख जप कर दूंगा। लेकिन उसका दिमाग तो कहाँ पर है कि भाई जब कंप्लीट करूँगा मेरे पैसे आए। वो उसमें वो नहीं है कि एक बहुत भाव हो कि भाई इनका काम बन जाए, जप करवाने भगवान इनकी सुन लो ये वो फलाना ढिमका, वो नहीं है। बेस्ट है जितनी वाइब्रेशन आप अपने काम में डाल सकते हो ना, वो कोई नहीं डाल सकता। तो बेस्ट है आप ही अपना, जैसे घर में बैठे हो ठीक है, हवन से क्या होता है, आप अपना मंत्र से हवन करते हैं ना, तो आपकी मंत्र की जो आपकी खुद की शक्ति है और जो आपकी जो एक वो जो होता है मन का जो स्तर होता है ना, जो आपका पॉजिटिविटी लेवल है, वो यज्ञ से बहुत बढ़ती है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मंत्र के साथ उसको कर सकते हैं यज्ञ को। और किसी ने मुझसे पूछा था कि भाई ठीक है, ये अब ये समझ में आ गया हुआ एक्सप्लेनेशन Rehi Kriya Yog क्यों क्या होता है। एक था कि मेरे पास गुरु मंत्र नहीं है तो आपका एक मैं सत्यम सिद्धायना में मंत्र है वो क्यों जपूं। देखिए पहली बात तो ये किसी भी देवी देवता का मंत्र नहीं है। देवी देवता मतलब किसी और में अगर ज़्यादा वो करोगे, घुसोगे तो आपके मन को शांति नहीं मिलेगी। शांति मिलती है अपने आपे से, ठीक है। अब अगर आप उसमें उलझोगे तो गड़बड़ है। सत्यम सिद्धायना में आपकी खुद की आत्मा का मंत्र है, जितना जपोगे उतना फ़ायदा होगा। हाँ, अब आते हैं हमारा मेन क्वेश्चन पर। अब ये आप में, आप अपने आप में तो ये विधि करेंगे ही, एक सर्कल सा बनेगा। अब बात आती है कि आप औरों में कैसे ट्रांसफ़र करें इस एनर्जी को। भाई आपकी मम्मी बीमार हैं, पापा बीमार हैं, एक्स वाई जेड जो भी आपसे लोग जुड़े हुए हैं, और ये एनर्जी काम कैसे करती है। दूसरों में ध्यान करने का तरीका ये है कि आप अपने सिंपल, अपने वही सीधे पैर से मूलाधार तक, मूलाधार से अपने यहाँ तक आए, चेस्ट तक, फिर चेस्ट से गला, गले से माथा, माथे से सिर, फिर आप वापस आए। अब आप क्या करेंगे, जब यहाँ से जाएंगे ना तो ये अपना मन की आंख से देखते हुए अपनी ये एनर्जी ट्रांसफर करेंगे किसी और में। हो सकता है मम्मी में करना हो तो आप मम्मी के माथे पर आए, फिर मम्मी के अपना माथा, फिर ये गले से लेकर, गले से लेकर छाती, छाती से लेकर ये मूलाधार, मूलाधार से पूरा पैर, फिर वापस अपने में आए पैरों से, फिर अपने पैरों से उल्टाएंगे, सिर तक आएंगे, फिर मम्मी के सिर में, पापा के सिर में, फिर आते हुए ऐसे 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 ऐसे। अब ये एनर्जी काम कैसे करती है, ये कि पहला तो जब आप खुद करेंगे तो आपका शोधन होगा अंदर से, आपके ग्रह सुधरने शुरू होंगे, सब चीज़ सुधरेंगे, आपके सारे चक्र रेही के थ्रू डेवलप होंगे, आपका मन शांत रहेगा, आपका मन का स्तर बढ़ेगा। जब आप अपने आप में एक ट्रांसफार्मर हो ना, जैसे कि अब आप अपने में ट्रांसफार्मर हो, तो जो ट्रांसफार्मर है वही तो बैटरी में पावर डाल सकता है। दूसरा एक ये है कि भाई जो प्यार आप अपने मदर फादर किसी को भी करते हो, जो पॉजिटिविटी, पॉजिटिविटी आप में है तो आप उनको दे सकते हो।
तो वो एनर्जी यहाँ वर्क करती है। अब आपको लग रहा है मेरी मम्मी बहुत बीमार है, बहुत बीमार है, बहुत बीमार है, आप ये क्रिया करते हो, आप सीधे उनमें ट्रांसफ़र करोगे एनर्जी, तो उनके मन को शांति मिलेगी, हंड्रेड एंड टेन परसेंट उनको शांति मिलेगी। आप जिसमें भी ये करोगे, क्योंकि भाई उसके अंदर भी है, उसके अंदर ही भाव है कि मैं ठीक हूँ। हो सकता है, मैं ज़रूर नहीं कह रहा कि आप बीमारी के उसमें करो, कभी भी करो, उनके मन में भी रहता है कि भाई मेरा बेटा, मतलब उनके प्रति भी आपके अंदर एक प्यार रहता है। मान लो वो बीमार है तो वो भी चाहते हैं, चाहती हैं कि भाई मैं जल्दी ठीक हो जाऊँ, तो उसके अंदर भी एक एनर्जी देने की पावर है। और आपको पता है कि मेरी मम्मी बीमार है तो आपके, आपको भी एक एनर्जी देने की चाह है। अब आप एनर्जी देना चाहते हैं और वो एनर्जी लेना चाहते हैं, लेनी चाहती हैं, तो इतना बेहतरीन कनेक्शन बैठता है ना कि वो एनर्जी बहुत तेज़ी से काम करती है। तो मेन, और लेकिन और तेज़ी से जब, जब काम करेगी, एक तो ये काम कर देगी, लेकिन एक बहुत तेज़ी से काम करेगी जब आप अपने आप को डेवलप करेंगे। अब मान लो आप तो करने चले, आपका खुद इतना बल तप नहीं है, ऐसा नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत करने की ज़रूरत है, लेकिन आप थोड़े में, आप थोड़े अपने आप में करो तभी तो औरों में करोगे। अगर आप खुद ट्रांसफार्मर हो या आप में खुद चार्जिंग एनर्जी है तभी तो आप औरों को चार्ज कर सकोगे। तो पहले अपने अंदर चार्ज पे करो ना पैदा, तभी तो आप औरों को एनर्जी दे पाओगे। तो क्वेश्चनों के जवाब तो यही थे। ये हालांकि मैं वीडियो वैसे भी बनाता, कोई ज़रूरी नहीं था, लेकिन उनके पहले से क्वेश्चन आ गए तो मैंने ऑलरेडी इसको एक क्वेश्चन बना के वीडियो बना दी कि सुनने वाले को आसानी पड़ेगी। जय सत्यम सिद्धाय नमः। इस वीडियो में मैं बहुत ही एक आपका ज़रूरी टॉपिक से जुड़ा हूँ कि आखिर जो मेरे गुरुजी हैं स्वामी सत्येंद्र जी महाराज, उनका आखिर मोटो क्या है। तो इस वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखिएगा, बहुत ही आपके लिए एक अच्छी वीडियो होने वाली है। तो शुरू करते हैं। पहले मैं अपना गुरुजी का थोड़ा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। मेरे गुरुजी का नाम है स्वामी सत्येंद्र जी महाराज। वो चंगोली गांव जो ककोड़ ज़िला में है, बुलंदशहर के रहने वाले हैं। उनका जन्म स्थान वहीं है। उनके पिताजी का नाम है स्वर्गीय जगदीश्वर सिंह तोमर, जो कि एडवोकेट थे और अपने पूरे आसपास में बहुत ही सम्मानीय व्यक्ति रहे वो। और उनकी माता का नाम है लीलावती। उनके दो छोटे भाई हैं, एक हैं पहले हैं आपके अंजय तोमर और दूसरे संजय तोमर। जो अंजय तोमर जी हैं वो हमारी दिल्ली पुलिस में हैं और जो संजय तोमर हैं वो डॉक्टर हैं। देखिए, पहला मेरा इस गुरुजी का मिशन है, उन्होंने सत्यासमी मिशन, उनके मिशन का नाम है सत्यासमी मिशन। उस मिशन का मोटो ये है कि जितनी भी हमारी महिला हैं, जितनी भी स्त्री पक्ष है, उसमें क्या हुआ, कभी भी स्त्री को ना कभी एक आगे नहीं लाया गया। आप कभी भी देख लो कि जैसे आपका स्नान हो गया, जैसे कुंभ में स्नान बोलते हैं, कभी वो नहीं, कभी हमेशा मेल करते हैं उसको, मेल मतलब मंदिरों में लेडीज़ों की एंट्री बंद है। तो उनका मिशन वो है। जैसे कि होता क्या है कि जैसे मंदिरों में मना करते हैं कि नहीं मंदिरों में लेडीज़ नहीं जाएंगी कहीं कहीं, या फिर ये होता है कि आपका जो स्नान होता है जैसे कुंभ में होता है तो उसमें नहीं होता प्रथम उनको।
तो इसी तरह की बहुत चीज़ें हैं। और अब यह है कि उन्होंने क्या किया है। अभी जब हमारे, अभी आपका जो कुंभ हुआ था, गुरुजी ने वहाँ पर उनको प्रथम स्थान, स्नान के लिए दिया था जगह, और वो खुद भी करवाते रहते हैं। इस बार तो कुंभ में हुआ था, पिछली बार और कई सालों से हो रहा है कि गंगा स्नान जो होता है उसमें उनको प्रथम स्नान, प्रथम स्थान दिया जाता है। और ये है कि जो गुरुजी ने एक मंदिर स्थापित किया है, शनिदेव मंदिर, उसमें क्या है कि उसमें कोई वो नहीं है कि बाहर का कोई पंडित जी आकर बैठा दिए। तो उसमें यह है कि जितने भी हमारे यहाँ के सेवक सेविका जुड़े हुए हैं, महिला पुरुष जो भी है, तो वो मंदिर में वो बैठते हैं। कोई ये नहीं कि बाहर का एक पेमेंट पंडित उठा के ले आया और फिर उसको बैठा दिया। तो वहाँ पर भी हमारे जो जितने भी महिलाएँ जुड़ी हुई हैं गुरुजी के आश्रम से, वो भी वहाँ पर बैठती हैं, वहाँ पर सेवा देती हैं। कोई ये मना नहीं है कि जैसे कि एक होता है कि पीरियड्स हैं तो वुमेंस को अलाउड नहीं होता। ये सब चीज़ें ना, ये बहुत ही लो लेवल की हैं चीज़ें हैं जो बेमतलब में समाज में फैल रखी हैं कि पीरियड्स है तो वुमेंस को अलाउड नहीं है किचन में, या फिर पूजा नहीं करेंगी बाहर भग जाएंगी, वो कुछ तरह की चीज़ नहीं है। हमारे यहाँ जो आश्रम से जुड़े हुए हैं वो कभी भी महिला कभी भी मतलब किसी भी वक्त आ सकती हैं। ये नहीं कि पीरियड्स है तो मैं गुरुजी के पास नहीं आऊँगी, घर पे रहूँगी, या फिर ये मैं मंदिर में सेवा नहीं दूंगी। तो जो गुरुजी का शनिदेव मंदिर है वहाँ पर भी महिला सेवा देती है, वहाँ पर भी उनको फर्स्ट राइट है। कोई ऐसा नहीं कि नहीं आप नहीं आ सकते या फिर हमेशा मेल ही आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। उनका मिशन ये है कि महिलाओं को आगे लाया जाए। अब आप जैसे देख भी रहे हैं कि महिलाएं एजुकेशन में आगे आती जा रही हैं, लेकिन अभी वो स्पिरिचुअली बहुत आगे नहीं है। तो गुरुजी का मिशन ये है कि उनको कैसे, क्योंकि जो हमारी परिवार है वो महिला से होता है, तो महिला कैसे डेवलप हो। और इसी महिला मिशन पर गुरुजी की खोज भी है, जो गुरुजी की कुंडलिनी जागरण के पूरे चित्र हैं, जो उनकी खोज है वो सब अपने जो ग्रंथ है उसमें भी हैं, और यूट्यूब पर भी बहुत सी, बहुत सारी वीडियोस डाल रखी हैं जो कि अभी तक पूरे वर्ल्ड में कहीं भी नहीं है, वो ये उन्हीं की खोज है। और दूसरा उनका है Rehi Kriya Yog, जो कहीं नहीं है। ये भी ऐसा नहीं है कि पहली बार आया, बहुत प्राचीन है, लेकिन लुप्त हो गई थी बीच में। तो गुरुजी उसको भी लाएं कि Rehi Kriya Yog मतलब कि आप अपनी आत्मा में खुद में कैसे ध्यान करें, खुद को कैसे डेवलप करें स्पिरिचुअली। अब स्पिरिचुअली का मतलब ना लोग ये ले गए या ले जाते हैं वीडियो से भी, जैसे मैंने बनाई है कि आप केवल पूजा पाठ करते रहो या फिर उसमें लगे रहो दुनिया भर की चीज़ों में। देखो ध्यान और स्पिरिचुअल मतलब ये होता है कि डेवलपमेंट, डेवलपमेंट ऐसे कि जैसे कि अगर आपको मान लो मैं जैसे मैं चार्टर्ड अकाउंटेंसी कर रहा हूँ, अब मैं पूरे दिन अगर वहाँ लगा रहा हूँ पूजा पाठ में तो मेरी सीए छूट जाएगी। तो स्पिरिचुअलिटी का सीधे सीधे मतलब होता है कि जिस काम में आप हैं उसमें डेवलप हो। मतलब कि अगर मैं चार्टर्ड अकाउंटेंसी कर रहा हूँ तो मेरे को उसके लिए पढ़ना पड़ेगा, तो मैं उसमें पूरा जी जान लगा दूँ पढ़ने के लिए। ये भी आपका एक तरह से स्पिरिचुअल ही है। अगर मैं बॉडी बिल्डिंग में हूँ तो मैं पूरा अपना झोंक दूँ जितने टाइम मैं बॉडी बिल्डिंग कर रहा हूँ। मतलब जो मेरा ध्यान है ना, जो मेरी जो कंसंट्रेशन पावर है वो मेरे उसी काम में है उस वक्त जो मैं कर रहा हूँ, तो वो भी तो स्पिरिचुअल है। अगर मैं अपने रिलेशनशिप में हूँ तो अगर मैं ध्यान लगा रहा हूँ तो मैं उसकी बातों को समझूँ, वो मेरे बातों को समझे, दोनों अपना प्रेम से रहें। ये थोड़ी ना कि हम एक कंप्लेंट करने बैठ जाएं किसी भगवान से या फिर किसी मतलब गुरुजी से एक कंप्लेंट करने बैठ जाएं कि ये मेरी नहीं सुनती, ये मेरी नहीं सुनता, वो नहीं। हम अपने आप में ही कैसे चीज़ें सॉल्व करें वो भी एक तरह का ध्यान ही है। किसी चीज़ को सोचना, उस पर एक सॉल्यूशन निकालना, वो भी एक आपकी स्पिरिचुअलिटी है। स्पिरिचुअलिटी का मतलब ये ना ले जाएं कि घंटे बजाने से या भगवान के सामने सुनाने से या गुरुजी को सुनाने से वो चीज़ सॉल्व होती है। स्पिरिचुअलिटी का मतलब वो नहीं होता। दूसरा एक ये है कि जैसे Rehi Kriya Yog करते हैं, और स्पिरिचुअलिटी का मतलब एक और आपको बता दूं कि गुरुजी का एम ये नहीं है कि जैसे मैं आपको बता चुका कि आपको ध्यान करना है या आप ध्यान कर सकते हैं Rehi Kriya Yog, तो उनका कभी एम ये नहीं है। हो सकता है मेरी वीडियो से किसी को ये भी लग रहा हो कि ये कहीं बाबा ना बन जाए, कहीं गिरे हुए कपड़े पहन के अपने घर वालों को ना छोड़े, मतलब ये चीज़ चलती है ना समाज में फैली हुई है। उनका ये मिशन नहीं है, उनका सीधा ये मिशन है कि अगर हम कल अपने वहाँ जाते हैं, गृहस्थी में आते हैं, कल जब मेरी फैमिली होगी तो उस फैमिली में कैसे खुद को डेवलप करें। उनका एम ये नहीं है कि आप गेरुए कपड़े पहनकर या लंगोटा बांधकर अपना परिवार को छोड़कर सीधे कहीं जंगल में जाकर बैठ जाएं, नहीं। आप अपने परिवार में रहकर, चाहे पुरुष हो चाहे महिला हो, लेडीज़ जेंट्स जो भी हो, आप अपने परिवार में रहकर कैसे खुद को डेवलप करें, कैसे अपनी आड़े आने वाली पीढ़ी को डेवलप करें ध्यान के थ्रू, और वो भी रियल जो अपना आत्म साक्षात्कार है उसको पाएँ। ये नहीं कि आप परिवार छोड़ के भग गए और कुछ नहीं कर रहे। जैसे कि इसी पर है कि जैसे ब्रह्मचर्य, आपने सुना होगा ब्रह्मचर्य का मतलब जो फैला रखा है कि आपको स्त्री से दूर रहना है, आपको महिलाओं से बात नहीं करनी, उनको टच नहीं करवाना, दूर रहना है। नहीं, वाकई में बल्कि ब्रह्मचर्य का मतलब ये होता है कि आप स्त्री पक्ष को लेकर सहज रहें। सहज मतलब नेचुरल रहें। ये नहीं कि लंगोटा बांध लिया कि मैं तो स्त्री से बात नहीं करूँगा या टच ना होने दूँ, या फिर जो है मैंने घेरे हुए कपड़े पहन के मैं दूर कहीं भग गया। भाई ब्रह्मचर्य का मतलब है कि मैं अगर सिंगल हूँ या फिर मैं अगर अभी मैरिड नहीं हूँ और मैं अगर किसी रिलेशनशिप में आता हूँ तो मैं उसको लेके वन ट्रैक रहूँ, एक ही को रखें, वन ट्रैक रहें और उसमें ध्यान करें। ध्यान मतलब बता चुका आपको स्पिरिचुअलिटी का मतलब क्या है, वो ही करें, सोचें समझें चीज़ों करें, तो उनका एम वो है। तो मतलब जितने भी हमारे अंधकार है ना, मतलब जितने भी हमारे ये जो बकवासबाजी फैली हुई है दुनिया में धर्म को लेकर, तो वो उनके खिलाफ हैं। वो कहते हैं कि हमेशा सच्चे चीज़ को पकड़ो जो आपके बिल्कुल मतलब जो सही चीज़ है, ये नहीं गलत चीज़ मत पकड़ो। जैसे कि एक अभी बात याद आई, बताता हूँ कि जैसे कि आप अपने घर में कोई भी पूजा करवाते हो, तो मैं मतलब किसी गलती नहीं कह रहा क्योंकि हमें चीज़ें पता नहीं होती, बाद में पता लगती हैं। तो हम क्या है, मान लो घर पे पूजा करवाते हैं तो हम क्या करते हैं, किसी बाहर से किसी पंडित को बुलाते हैं, किसी पंडित जी को बुला लिया। अब वो पंडित जी होते हैं पेमेंटेड, मतलब एक तो वो होता है जो खुद में अपने अपने तपस-, तपस्यार्थी हो, वो पेमेंटेड होते हैं, उनका केवल दिमाग होता है कि जैसे मान लो ये चीज़ चलती है बहुत कि हमने जप करवा ली है, कि भाई ये पंडित जी को पैसे दिए और इतने लाख जब कर देंगे वो इतने इक्कीस बीस या तीस जितने भी हज़ार रुपये में वो कर देंगे। तो उनका जो जितना ध्यान होता है ना, जितने भी जो हमारे ये ऐसे हम करवा काम करवाते हैं, तो उनका जो ध्यान, मान लो यज्ञ करवाया तो बुलवा लिया, तो उनका जो ध्यान होता है वो केवल अपनी पेमेंट के ऊपर होता है। वो कहते हैं कि भाई जब मान लो मेरे को कोई काम करना है, ठीक है भाई मेरे को अगर नहीं पता विधि वो क्या है यज्ञ की, सिंपल जैसे करना कुछ नहीं होता, अपने अपना अपनी जो मनो इच्छा है वो बोली और अपने मंत्र या गुरु मंत्र इष्ट मंत्र के साथ शुरू हो गए अपना यज्ञ करने को। तो वो काम आप खुद करो, किसी थर्ड पर्सन को क्यों बुलाते हो? क्योंकि जितनी एनर्जी आप अपने काम में डाल सकते हो वो दूसरा आदमी नहीं डाल सकता। क्योंकि मान लो अगर आपको ये बिल्कुल ऐसा है कि मान लो आपके कल एग्ज़ाम है, तो आप जितनी कंसंट्रेशन से पढ़ सकते हो ना कल, मतलब आपके एग्ज़ाम आने वाले हैं, मतलब सीधे सीधे ये है कि जितनी वाइब्रेशन आप अपने काम में डाल सकते हो वो कोई और नहीं डाल सकता। ये नहीं है कि आपको बाबा बना दिया जाए और आपको ये पूरे दिन अलग रखा जाए या फिर आपको जंगल में, ये नहीं है, ये तो सब बिल्कुल बकवास चीज़ है। एक और है उनका जो है हमारा पफसी योग। पफसी योग मतलब power, force, strength, stamina, energy. Power, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर पंद्रह एक्सरसाइज हैं, पंद्रह एक्सरसाइज हैं जिसमें किसी की भारी आपको किसी वेट की ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपनी बॉडी को यूज़ करके कैसे अपनी बॉडी को डेवलप कर सकते हैं, कैसे स्ट्रेंथ पा सकते हैं। और ये भी नहीं है कि जैसे जिम हो गया है, जिम में ये है कि आपको एक एज तक ही आप जा सकते हैं। जैसे जो बूढ़ा आदमी है जो चल फिर नहीं सकता, चल फिर मतलब कि जो अपने मान लो बैठा हुआ है, अब मान लो जैसे डायबिटीज़ वाला आदमी है तो अब उसमें उसकी एज काफ़ी ज़्यादा है, तो वो क्या कर सकता है, वो बैठे बैठे कर सकता है कि उसे, उसे कुछ नहीं करना। जैसे मैं आपको सिंपल बता देता हूँ कि उसको कुछ नहीं करना, अपना बैठा हुआ है, अपनी पूरी बॉडी टाइट करी, अपने पैर से लेके अपना छाती, अपने हाथ टाइट करे, छोड़ दिया रिलैक्स, फिर टाइट करा तीस तक गिनती गई, फिर छोड़ दिया रिलैक्स। तो इसी तरीके से ही आपकी जो बॉडी है ना वो अंदर से जो एक एक बारीक नस होती है वो खुलती है। ये तो एक सिंपल एग्जाम्पल है, स्टेज फर्स्ट है ये, बाकी पंद्रह एक्सरसाइज है, कोई भी कर सकता है। कोई ये नहीं है कि आपको भारी, क्योंकि जिम वो हो गया, मैं मतलब किसी को गलत नहीं बता रहा, बस मैं बता रहा हूँ कि आखिर से आप मान जिम, जिम में आप बाहर से अंदर से एक्टिवेट होते हैं, मतलब आपकी जो बाहर की चीज़ है वो, जैसे आप मान लो एक बेंच प्रेस का एग्जाम्पल लेते हैं, जब आप बेंच प्रेस करते हो उसमें वेट लगाते हो, तो उसमें जिम का तरीका है या बेंच प्रेस का कोई भी एक्सरसाइज लो, उसमें बाहर से आप अंदर की तरफ डेवलप कर रहे हो बॉडी को, मतलब बाहर आपके वेट है, आप अंदर डेवलप करते हो। उसमें कहीं ना कहीं आपकी मेंटलिटी भी होती है कि यार मैंने तो केवल फिफ्टी के जी बेंच पे या सिक्सटी के जी को बहुत डेवलप नहीं कर पाते। पफसी में यह है कि आप अपनी पूरी जान लगा रहे हो, चाहे एक ही रिपीटेशन करना है, पूरी जान लगानी है। यहाँ पर आपका एक माइंड ना आपको वो नहीं करता रेस्ट्रिक्ट, आप अपनी कैपेसिटी कितनी बढ़ा सकते हो, और यहाँ बॉडी अंदर से बाहर डेवलप होती है। और ये भी है कि अगर इसमें जैसे जिम में है कि आपको ये डाइट लेनी पड़ेगी, ये डाइट वो डाइट में मसल इतनी टूटती है, यहाँ कुछ ऐसा है नहीं भाई, सिंपल खाना खाओ अपना। मैं पफसी योग करता हूँ, मेरे को बहुत असर है, आप भी करें। और एक और चीज़ है, प्रेम पूर्णिमा व्रत जी, जो अभी अभी आपका 8 अप्रैल 2020 को बनाया जाएगा। उसमें क्या है, जैसे कि जितने भी हमारे व्रत हुए हैं आज तक ये हुए हैं कि स्त्री रखेगी पुरुष के लिए, स्त्री रखती है। गुरुजी ने शुरू करा है कि ये जो प्रेम पुण्य व्रत है ये हम जो पुरुष हैं वो रखते हैं स्त्रियों के लिए। एक मैरिड मैन रखता है अपनी वाइफ के लिए, बैचलर रख सकता है अपना आने वाली वाइफ के लिए, और जो विडोअर है या विडो है वो रख सकते हैं कि जो आने वाली मेरी किसी अगले जन्म में वो होगी वाइफ या मेरा जो हस्बैंड होगा उसके लिए, मतलब जो मेरा बेस्ट हो, जो कहीं ना कहीं मेरे को भी डेवलप करे और मैं उसको डेवलप करूँ, मतलब कि वो चीज़ें जो आपको डेवलप करती हैं। तो ये है कि इसमें हम व्रत रखते हैं पूरे दिन, मतलब सुबह हम कुछ खा लेते हैं, फिर पूरे दिन हमारा ध्यान और जप चलता है, और हम अपने जो आने वाली वाइफ है या फिर जो मेरी वाइफ है उसके लिए हम व्रत रखते हैं। तो मतलब कि ये भी पहली बार बहुत नई शुरुआत है कि जो मेल है वो फीमेल के लिए व्रत रखता है, मतलब कि क्योंकि अगर फीमेल्स रखती हैं वो मैन के लिए व्रत, तो मैन का भी तो एक, एक तरह से वो है अधिकार, अधिकार मतलब कि उसका भी तो एक रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि भाई अगर हम दोनों हैं तो मेरी भी रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं उसके लिए भी व्रत रखूं, अपने उनके लिए भी, अपने बच्चों के लिए मतलब रेस्पॉन्सिबल लूँ, उनके लिए भी थोड़ा अपना ध्यान करूं। तो एक ये चीज़ है। और बहुत ही वो सहज नेचर के हैं, कभी ये नहीं हुआ कि किसी को मतलब कि जैसे बहुत केस सुनने में आते हैं कि पैसे बना लिए और ये किसी का फ़ायदा उठा दिया, उनका कभी भी ऐसा नेचर नहीं रहा। सब चीज़ उनकी निःशुल्क है कि रही, इसमें सब चीज़ तो उन्होंने खोल दी नेट पर, Rehi Kriya Yog है, PFSSE Yog है, किसी का भी कोई फीस नहीं, हर किसी किसी चीज़ की कोई फीस नहीं। बहुत सहज रहते हैं, बहुत ही एक, और कहते भी हैं कि हमेशा अपना सहज नेचर रहो, अपना जो भी नेचर है उसको चेंज मत करो, सहज रहो, बस अपना ध्यान करो, चीज़ें अपने आप ही आपके कंट्रोल में आ जाएंगी और आप भी खुश रहोगे। कभी ये नहीं हुआ उनका कि बहुत ही बड़े तबके में बैठे, मतलब तबका मतलब कि बहुत ही बड़े नेम फेम चाहिए या फिर बहुत ही किसी को कि नाम, मतलब हम तो हमारा हम तो सिद्ध पुरुष हैं, हम मतलब किसी भी तरह की कोई ईगो नहीं कि मैं बहुत ही एसएसपी के जगह बीच में बैठूं या फिर किसी डॉक्टर या फिर बहुत बड़े बड़े जो लोग होते हैं, कभी नहीं। कभी ये नहीं हुआ कि किसी को मतलब एक होता है ना कि एक ईगोस्टिक होती है, वो कभी नहीं। एक ये भी कि जैसे उनके फादर की डेथ हुई थी तो ये कभी अपने उन्नीस सौ छियानवे हो गया, अपनी गद्दी वहाँ लगा रखी है बुलंदशहर में, कभी वहाँ से आज तक नहीं उठ के कहीं गए। अपने फादर की डेथ हुई थी, कभी वहाँ से उठ के नहीं गए। तो ये उनका बहुत ही एक सहज नेचर है, हमेशा सहज रहते हैं, कभी किसी नेम फेम या किसी चीज़ के पीछे भागते नहीं है। तो ये बहुत, ये तो बहुत छोटे छोटे एग्जाम्पल हैं। बाकी अगर आप उनके यूट्यूब चैनल पर जाएंगे तो एक से एक चीज़ भरी पड़ी है, बहुत ही जो कहते हैं ना डेवलपमेंट वाली चीज़। तो यही कुछ बातें थी जो हमारे गुरु ने शुरू करी हैं और होप सब इन चीज़ों को अपनाएं। जय सत्यम सिद्धाय नमः।
जय सत्यम में सभी को प्रेम पूर्णिमा दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। Happy Prem Purnima Diwas to all of you. अब आज प्रेम पूर्णिमा है और ये क्या होता है मैं इसके बारे में बताऊंगा आपको कि प्रेम पूर्णिमा व्रत हम क्यों रखते हैं, क्या है ये चीज़। तो देखिए, प्रेम पूर्णिमा व्रत होता है जो जैसे कि आपने जितने भी व्रत देखे हैं अब तक जो चल रहे हैं, कि हर व्रत ऐसा होता है कि स्त्री रखती है, मतलब अपना वुमेन रखती है अपने मेल के लिए, मतलब कि स्त्री रखती है अपने पुरुष के लिए। मतलब जैसे आपका सबसे व्रत है वो है बढ़िया, वो है करवा चौथ, जिसमें कि जो लेडीज़ होती है, जो पत्नी होती है, वो अपने पति के लिए व्रत रखती है। प्रेम पूर्णिमा व्रत है क्योंकि कोई भी व्रत ऐसा नहीं है, जितने भी सारे व्रत हैं वो कहीं ना कहीं स्त्रियाँ रखती हैं पुरुष के लिए। तो ये हमारे गुरुजी ने निकाला, क्योंकि पहले भी होते थे, जब आपके बहुत पहले पूर्व काल में ये व्रत होते थे, लेकिन फिर बीच में लुप्त हो गए। तो गुरुजी इस चीज़ को फिर से वापस लाए कि अगर स्त्री का वो बनता है, अगर स्त्री रखती है तो भाई पुरुष भी तो कुछ करे, पुरुष का भी तो राइट मतलब एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो भी अपनी स्त्री जो है, जो भी उसकी वाइफ है, उसके प्रति रेस्पेक्ट की चीज़। तो ये जो व्रत होता है हमारा प्रेम पूर्णिमा व्रत, ये रखते हैं, हस्बैंड रखता है अपने वाइफ के लिए, और जैसे हम बैचलर्स भी रखते हैं, मेरा भी आज व्रत है। आज हम जो है पूरे दिन अपना सुबह कुछ दूध या चाय पी लेते हैं और शाम को अपना वही नॉर्मल खाना खाएंगे, पूरे दिन हमारा जब तब चलेगा। तो अपना जो स्त्री रखते हैं, मतलब सॉरी, जो पुरुष है वो अपनी वाइफ के लिए रखता है, जो हस्बैंड है वाइफ के लिए रखता है। और जैसे मैं बैचलर हो गया, मैं रखता हूँ अपनी आने वाली वाइफ के लिए, जो भी मेरी आने वाली वाइफ होगी, जो भी मेरे लवर होगा, मतलब जो मेरे आने वाले मेरे को बढ़िया से बढ़िया, जिसकी मैं मतलब आत्मिक उन्नति कर सकूँ। और जितने भी हमारे विदुर होते हैं वो अपने जो जो अगले जन्म वाले या फिर जो भी उनका अगला हो उसके लिए रखते हैं, जो मेरे को बेस्ट से बेस्ट मिले। क्योंकि देखिए होता क्या है, अब जैसे ये व्रत आखिर इससे होता क्या है, देखिए व्रत हम रखते हैं, कहीं ना कहीं हमारा एक संकल्प बल बढ़ता है। पूरे दिन हम निराहार रहते हैं, पूरे दिन से मतलब कि सुबह शाम तक हम निराहार रहते हैं, केवल शाम को ही खाना खाएंगे अपना खाना, मतलब नॉर्मली कोई वैसा नहीं कि जैसे ये अपना जो व्रत चल रहे हैं वो तो व्रत जो आजकल के व्रत हैं वो व्रत तो कम चरत ज़्यादा है, क्योंकि हम करते कुछ नहीं है, हम कहते हैं कि निराहार रहना है, लेकिन करते नहीं है। हम रोटी के अलावा सब कुछ खाते हैं, मतलब अन्न के अलावा सब खाते हैं, कूटू की पकौड़ी, फल वल सब सब कुछ एक तरफ से खाते हैं। तो उसमें कोई खास वो व्रत नहीं है, वो उसमें कुछ संकल्प बल कुछ नहीं बढ़ता, हम निराहार रहते हैं। और दूसरा ये होता है हमारा कि भाई जो भी मेरे आने वाले, जैसे मैं हूँ, मैं अपना बैचलर हूँ, ये मैं पॉइंट रख अपना व्रत रखता हूँ एक डिवाइन लव के लिए कि जो भी मेरे आने वाली वाइफ है, भाई हम अपने आप को अभी से तैयार करते हैं कि हम उसको रेस्पेक्ट दें, अपने अंदर एक संकल्प बल बढ़ाते हैं कि हम उसको रेस्पेक्ट दें, हम भी उनके लिए कुछ करें और हमको जो मिले एक बेस्ट मिले, आने वाली वाइफ जो मिले बेस्ट मतलब से जो कहीं ना कहीं मेरे को डेवलप करे और मैं उसको डेवलप करूँ।
अब जैसे ये जो व्रत होता है ये डिवाइन लव, अब जैसे आप वो देखो कि मतलब जैसे कुछ फालतू की चीज़ें, जैसे हमारा ही चलता है आपका वैलेंटाइन वीक, मतलब उसमें एक वो तो एक तरह से शोबाजी है कि हाँ हम लव करते हैं, हम क्या करते हैं उसमें कि एक तरह से ड्रामेटिक होता है वो तो बस कहीं ना कहीं हम एक अपना वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करते जाते हैं। जो हमारी चीज़ है जो होनी चाहिए, हम अपेक्षा तो करते हैं कि मेरे को बेस्ट लवर मिले या फिर मेरे को बहुत प्यार करने वाला मिले या मेरे को बहुत प्यार करने वाली मिले, लेकिन हम करते कुछ नहीं है। आप उनके व्रत देखो, लड़कियों के व्रत देखो, वो क्या करती हैं, वो शिव जी के व्रत रखती हैं। सोलह सोमवार जिन्हें हम बोलते हैं, सोमवार के जो होते हैं वो शिव जी के लिए व्रत होते हैं हमारे। ले अब उसमें है तो व्रत वो देवताओं के लिए, लेकिन हम कल्पना करते हैं अपने अच्छे हस्बैंड की, मतलब कैसे पॉसिबल है? आप व्रत रख रहे हो शिव जी के लिए और आप अपेक्षा करते हो कि मेरे को बहुत अच्छा, मतलब व्रत किसी और के लिए और चाह हम कुछ और रहे हैं। आप समझ पा रहे होंगे मैं क्या कहता हूँ, मतलब व्रत तो शिव जी के लिए और चाह मेरे मेरे को बहुत अच्छा हस्बैंड मिले। उसमें कहीं ना कहीं एक संकल्प बल नहीं होता, उसमें संकल्प बल है, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन वो भगवान के लिए कि शिव जी के लिए व्रत है और मिले मेरे को अच्छा हस्बैंड, वो तो उसकी तो खैर वो बहुत अलग, उसकी तो थ्योरी बकवास है। तो अब सीधा सा ये है कि हम क्या करते हैं, जो हमारा व्रत है हम सीधे सीधे उसमें रखते हैं। जैसे मैं अपनी बैचलर्स की बताता हूँ, हमारा सीधा ये होता है कि मेरा जो अभी से जो डिवोशन है वो मेरी आने वाली वाइफ के लिए है। मैं यहाँ पे किसी देवी देवता को नहीं रखते। जैसे मैं आपको पहले ही बता चुका कि सच्चा अध्यात्म वो है, किसी देवी देवता को मत चुपको आप, आप अपना साक्षात्कार पाने के लिए। तो हम क्या करते हैं, जो हमारी आने वाली वाइफ है हम उसके लिए व्रत रखते हैं। अभी से हमारे दिमाग में एक कहते हैं संकल्प भले सेट है बिल्कुल, भाई अभी मैं ये नहीं कह सकता कि मेरी आने वाली वाइफ ये है या ये होगी। हम सीधा सा ये है कि हम अपना जो भी मेरी वाइफ हो भाई मैं उसको लव दूंगा, ये अपेक्षा नहीं करते। हम अपने आप को भी तैयार करते हैं कि मेरी जो वाइफ है मैं उसके लिए व्रत रखूंगा, एक संकल्प बल पैदा करूंगा, उसका डेवलपमेंट के लिए सोचूंगा। हम यहाँ पे ये नहीं सोचते कि वो मुझको आके दे, और सच्चा प्यार वही होता है। अगर असल लव जो डेफिनेशन है वो ये होता है कि भाई हम ये नहीं कहते कि वो आके मेरे को लव करे या जब वो मेरे लिए व्रत रखेगी तभी मैं उसके लिए व्रत रखूँगा, वो ही मेरे को आके लव करे तभी मैं उसको प्यार करूँगा, या फिर लड़ाई हो गई तो ना जी ना, मतलब वो ही आके, हाँ, लव का मतलब होता है गिविंग। मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो करे ना करे, भाई वो चाहे कुछ भी ना करे, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं करूँ, क्योंकि अल्टीमेटली इन्हीं चीज़ों से आके हम खुद को जानते हैं कि भाई आखिर मैं भी तो हूँ। ठीक है, मैं अपना गाल बजा दूंगा, मैं सबसे कह दूंगा कि भाई तुम नहीं रखते, तुम नहीं रखते, तुम नहीं रखते। सच बात यह है कि हमने क्या किया, हम सिर्फ औरों पर उंगली उठाते हैं कि भाई तुमने नहीं किया कि तुम्हें तो ये व्रत रखना चाहिए या फिर ये व्रत रखना चाहिए। तो हम प्रेम पुण्य व्रत में अपने आप को खुद से खुद को अभी से तैयार करते हैं कि भाई जो भी मेरी आने वाली वाइफ है पूरे दिन निराहार रह के अपना जप तप करके कहीं ना कहीं जो भी है, भाई पता नहीं कौन है, लेकिन कहीं ना कहीं जब मैं सोचता अपना ध्यान में बैठता हूँ ये सोचता है कि जो भी मेरे आने वाली वाइफ है उसको अभी से ही हम अपना जो तपोबल है वो देना शुरू करते हैं।
और जो वो जाएगा भी वहीं, वो उसमें कुछ ये नहीं आपको शायद गणित पकड़ में ना रहा हो कि भाई ऐसे कैसे जाएगा, हम जानते नहीं हैं ये फलाना ढिमका, लेकिन आपकी एनर्जी सीधे काम करती है कि भाई जो भी मेरी आने वाली वाइफ है मैं उसके लिए रख रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं उसमें भी वो चीज़ आती है। हम यहाँ पे ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि वो मेरे लिए आके व्रत रखे है, वो भाई मेरा लव अगर मैं करता हूँ तो मेरा काम है मैं अपना उसको दूँ, मेरा काम है मैं उसके लिए व्रत रखूँ, चाहे वो व्रत रखे मेरे लिए नहीं रखे, वो चीज़ लव में नहीं होती, चाहे वो कुछ भी करे, लेकिन मेरा काम है मैं अपने आप को तैयार करूँ, मैं उसके लिए व्रत रखूँ। तो आज यही चलेगा पूरे दिन मेरा कि अपना मैं जो जनरली अपना पढ़ाई करता रहूँगा और अपना जप तप और ध्यान और अपना शाम को सीधे अब खाना वाना खाएंगे। और क्योंकि हर बार तो प्रेम पुण्य व्रत गुरुजी के यहाँ बनता था और इस बार भी बन रहा है, लेकिन क्योंकि अब आपको पता है कोरोना वायरस चल रहा है, लॉकडाउन है, तो सीधा सीधा ये है कि अब वहाँ पर गैदरिंग नहीं हो सकती। भाई सरकार के सख्त आदेश हैं, वहाँ पर गैदरिंग नहीं हो सकती। तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि गुरुजी के यहाँ नहीं है तो वहीं जाके बनेगा या फिर हमको वहीं होना चाहिए। सच बात यह है जो गुरुजी ने हमें सिखाया कि भाई अपने आप को ध्यान हो, अपने आप को साधो। तो हम जितने भी सब जुड़े हुए भक्त हैं और सब अपने घर में बना रहे हैं, जितने भी हमारे शादीशुदा हैं वो अपनी वाइफ के लिए घर पर बना रहे हैं। विधि मैं अभी आपको बताऊंगा इसकी क्या विधि होती है, क्या व्रत रखने के तरीके हैं। हालांकि यूट्यूब में कि इसकी वीडियो पड़ी हुई है गुरु चैनल पर, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा इसकी, आप उसको भी देख सकते हैं। होता इसमें यह है कि हम क्या करते हैं कि पूरा दिन अपना वो जब तक गुरु जी का ये होता है बनाते हैं जब, इस बार भी हालांकि वो सामान सब अवेलेबल नहीं है लॉकडाउन की वजह से। एक सेब लेते हैं हम, सेब में ये खाता है, जैसे आपने सुना हो आदम और हव्वा। आदम और हव्वा को ये था कि जब उन्होंने पहली बार मतलब जो चीज़ खा के उनको ज़िंदगी के बारे में पता लगा था वो सेब था। तो उस सेब को हम रखते हैं कि भाई अगर मैं वो हूँ, बैचलर हूँ, तो मैं उस सेब को खा के अपने आने वाले जो वाइफ है उसके लिए बेस्ट अभी से एक तपोबल हूँ। सेब होता है, उसमें चंद्रमा होता है और एक धागा होता है सात रंग का, जो हमारे सात जन्मों का प्रतीक होता है, और बहुत सारी चीज़ें होती हैं ऐसे ऐसे करके। तो इस बार तो हम गुरु जी का नहीं बना पाया, हालांकि मेरे पास कुछ पिक्चर्स हैं, मैं वो भी दिखा दूंगा आपको कि हर बार कैसे बनता है, क्या क्या चीज़ हम करते हैं। तो मेरा बस यही मैसेज था कि इसके पीछे आगे फिलॉसफी क्या है, क्यों हम प्रेम पुण्य व्रत बनाएं। मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा कि सीधा सीधा ये है कि भाई अगर मैं अपनी वाइफ से लव करता हूँ, ये नहीं लव का मतलब ये नहीं कि वो मुझसे करे मैं तभी रखूँगा, नहीं भाई आत्म साक्षात्कार मतलब मैं खुद को जानूँ कि आखिर मैं भी कहाँ हूँ लव पॉइंट्स पर। अगर मैं उसको लव करता हूँ तो मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं भी उसके लिए कुछ करूँ, क्योंकि जितने भी हमारे व्रत हुए हैं अब तक सब स्त्री के लिए, स्त्री रखती है पुरुष के लिए। तो ये हमारा है कि हम रखते हैं, शादीशुदा, विधुर, बैचलर, हम सब व्रत रखते हैं कि आने वाली वाइफ जो हो मैं उसके डेवलपमेंट के लिए रखूँ, वो कहीं ना कहीं हम एक दूसरे को मिलकर डेवलप करें, तो उसी के लिए हम व्रत रखते हैं अपना, उनकी आत्मिक उन्नति के लिए। तो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और इसी के साथ जय सत्यम सिद्धाय नमः।